तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस बहुत ही शानदार Geography के objective में। इस वीडियो में बाबू संपूर्ण Geography का objective class 10 का है, एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा। एक बार वीडियो को देख लीजिए और आप जा करके बाबू आराम से प्यार से बहुत अच्छा से क्वेश्चन करके आएंगे और फिर यहाँ पे आकर के अगर बहुत अच्छा एग्जाम जाए तो एक बार thank you जरूर लिखिएगा। और हाँ, आज को जो वीडियो अपलोड हुआ है चार घंटा लगातार, यानी कि चार साढ़े चार घंटा का एक वीडियो था जिसमें पूरा का पूरा Geography का ट्रिक और संपूर्ण Geography का किताब एक ही वीडियो में। ऐसा आप लोगों ने पहली बार देखा होगा कि एक ही वीडियो में पूरा Geography कंप्लीट, एक वीडियो में पूरा हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, सिविक्स और एक वीडियो में मैथमेटिक्स, एक वीडियो में साइंस कंप्लीट। ऐसे करके आप देखेंगे। देखिए, तैयारी के पहले एक और तैयारी, आप तो बहुत सारा तैयारी कर चुके हैं, लेकिन एक बार लास्ट तैयारी कैसे करना है आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। कैसे करना है बाबू, पूरा का पूरा। अब मान लीजिए कि इतिहास में हम क्या जानते हैं सब कुछ, ये अपने आप से क्वेश्चन कीजिए, ठीक। उसके बाद से एक इतिहास का पूरा मैराथन जो वीडियो अपलोड हुआ है देख लीजिए और पूरा objective एक बार मार लीजिए, ठीक है। पूरा एक से लेकर के आठ तक जो भी लेसन है पूरा का आपकी तैयारी पता चल जाएगी कि आपकी तैयारी कैसी है मैराथन के माध्यम से। और देखो, इस इस वीडियो को और इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को एडिट करने में, बनाने में, टाइप करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है, दो तीन मतलब बच गया है मेहनत करते करते। तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये मेहनत आपके लिए हो रहा है ताकि आपका result top of the best आए, ठीक है। अपने एरिया में आप सबसे बेहतर करें, पड़ोसियों को जलाएं और माँ बाप के नाम को रोशन करें, ठीक है, याद रखिएगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं। आज के वीडियो को जा करके जरूर देखिए, उसके बाद ये objective कीजिएगा ना तो मैं गारंटी दे रहा हूँ बाबू, अगर ये पूरा का पूरा एक सौ पचास objective है ना तो आपका एक सौ चालीस objective लगभग लगभग सही होगा। और अच्छा से वीडियो देख लीजिएगा तो पूरा एक सौ पचास में एक सौ पचास ला सकते हैं। तो फिर कमेंट भी करना है कि आप कितना क्वेश्चन सही कर रहे हैं, पूरे Geography का है, ठीक है। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, देखिए डाकुओं की अर्थव्यवस्था, याद रखिएगा डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है, तो संसाधन संग्रहण से है, या फिर संसाधन के अनियमित दोहन से है, या फिर संसाधन के नियमित दोहन से है, या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा, तो देखिए संसाधन का दोहन का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ उपयोग में आता है और उसको बेकार में इस्तेमाल करते हैं, तो अनियमित दोहन से किया गया है, बेकार में इस्तेमाल। कोई भी चीज़ को बेकार में इस्तेमाल क्यों करें, आ जाओ जिम्मरमैन के पास, ठीक है। आपको ट्रिक भी बताए थे, वीडियो अगर आज वाला देखे होंगे चार घंटा लगातार वाला, तो उसमें बहुत ही आसान तरीका से इस सब का ट्रिक बताए हैं एक ही वीडियो में। संसाधन होते नहीं बनते हैं, एक आदमी बोले हैं कि संसाधन किसी को मत कहो, होते नहीं बनते हैं, ये किसने कहा था, एक जिम करने वाले व्यक्ति ने कहा था जिसका नाम था जिम्मरमैन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए तो कितना शानदार है, निम्नांकित में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है। प्राकृतिक संसाधन समझते हो ना, जो प्रकृति के द्वारा बनता है उसे प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। तो इनमें से कौन नहीं है, तो यहाँ देखिए नदियाँ प्राकृतिक है, नहर का निर्माण हम लोग खुद करते हैं, ठीक है, तो ये प्राकृतिक नहीं है, ये आप याद रखिएगा। यहाँ देखिए अगला देखिए, अगला है यहाँ पे लौह अयस्क। लौह अयस्क किस संसाधन वर्ग में शामिल है? तो आप बताइए, लोहा जमीन के नीचे से खोद के निकाला जाता है ना, तो खोद के जब निकाला जाएगा तो जाहिर देखिए अब यहाँ पे मानने वाली बात क्या है, लोहा में जान नहीं होता है तो ये अजैव संसाधन भी हो जाएगा, जैव नहीं अजैव। और नवीकरणीय अनवीकरण बात करें तो ये अनवीकरणीय भी हो जाएगा, तो दोनों आपका यहाँ पे कुछ ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। जैव मतलब जिसमें जान हो, तो लौह अयस्क में जान तो होता नहीं है, तो उस हिसाब से ये हो जाएगा। और इसकी बात करें तो ये अनवीकरणीय हो जाएगा, ये कभी ना कभी लौह अयस्क क्या होता है, खत्म हो जाता है, तो ये भी हो जाएगा, आप दोनों हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, आप दोनों टिक कर सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ लिख भी दिए हैं लौह अयस्क वगैरह, एक मिनट यहाँ पे देखिए नवीकरणीय संसाधन क्या होता है, तो देखिए सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत, ये कभी खत्म नहीं होता है, इस्तेमाल करते रहो करते रहो तो इसे नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। और अनवीकरणीय किसे कहते हैं, या फिर इसको गैर नवीकरणीय, कोयला, डीजल, पेट्रोल, ये सब अनवीकरणीय, तो वहाँ के हिसाब से अनवीकरणीय मार सकते हैं, कभी ना कभी ये खत्म होने हो जैसे हो सकता है। जीवाश्म ईंधन इसका मेन एग्जाम्पल, जीवाश्म माने कभी ना कभी जीवों का वास था लेकिन अब खत्म हो गया। जैसे कोयला कैसे बना है, कभी ना कभी वृक्ष जमीन के नीचे दबे हैं, सड़े हैं, गले हैं, बहुत सारा फ्यूजन हुआ है जिससे कोयला का निर्माण हुआ है, तो ये पेड़ पौधा से हुआ है। तो पेड़ पौधा में कभी ना कभी जान होता है ना, इसीलिए क्या है, जीवाश्म है। यहाँ देखिए तो ज्वारीय ऊर्जा, अब कहेगा सर ये ज्वार क्या होता है, अरे ज्वार क्या, पानी का लहर समझते हैं उसी को ज्वार कहते हैं। तो उस लहर द्वारा जो बिजली बनता है, यहाँ देखिए ये पानी हो गया और पानी के नीचे पंखा है और इधर से लहर पानी का जो धारा मारेगा तो ये पंखी टरबाइन घूमेगा और टरबाइन घूमे तो बिजली तैयार होगा। तो ये हो ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है, तो ये खत्म होगा जी नहीं होगा, तो ये भी हो जाएगा नवीकरणीय ज्वारीय ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। और एक और तरीका से मानव निर्मित भी एक मानवकृत होगा, लेकिन आप नवीकरणीय मारिएगा, क्या मारिएगा, नवीकरणीय। वैसे एक और चीज़ यहाँ थोड़ा सा देख लिया जाए, प्राकृतिक गैस, हाँ ठीक है, सब कुछ सही है, जल विद्युत। अब यहाँ पे देखिए अगला टॉपिक, किस प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित होता है? सीमित होता है माने खत्म हो जाता है। मान लो कि ये सीमित है, कभी ना कभी खत्म हो जाएगा, तो कौन ऐसा संसाधन है जो खत्म हो जाता है? तो यहाँ हो जाएगा आपका खनिज, जो जमीन के नीचे से खोद के निकाला जाता है ना खनिज, वो कभी ना कभी खत्म हो जाता है। आपको बात करें तो यहाँ पे दो नंबर वाला क्वेश्चन भी पूछता है, नवीकरणीय संसाधन क्या है? तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और ये सब जितना भी है नवीकरणीय है। ज्वारीय ऊर्जा भी नवीकरणीय संसाधन है, अभी बताए थे ना नीचे, वायु मास हो जाएगा, जैव ईंधन, ये सब नवीकरणीय है। अनवीकरणीय भी आपको बता चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए देखिए तो गैर नवीकरणीय स्रोत, इसका मतलब कि अनवीकरणीय पूछा है। न, अनवीकरणीय माने जो खत्म हो जाता है वो कौन सा है, तो जीवाश्म हो जाएगा, ये कभी ना कभी खत्म हो जाता है। चलिए कमेंट फटाफट कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा वो। फटाफट कमेंट, हर क्वेश्चन का कमेंट कीजिए ताकि आपकी, अब देखिए अब आपको एग्जाम देने जाना है, अब लापरवाही कीजिएगा ना बाबू तो फिर दिक्कत हो जाएगा आपको। अब हर क्वेश्चन को कम कमेंट में कीजिए कि आप इतना आंसर सही करें, जो जो हो रहा है डायरेक्ट आंसर, ऑप्शन नहीं, डायरेक्ट ये, डायरेक्ट यही क्वेश्चन का आंसर ही टिक कर दो, मतलब ऑप्शन में कमेंट कर दो। सौर ऊर्जा डैश ऊर्जा है, क्या है सौर ऊर्जा? नवीकरणीय है ना, हमेशा ये नया नया। अच्छा बताओ, सौर ऊर्जा कभी खत्म होता है? सूर्य का प्रकाश मान लीजिए कि क्या होगा, जैसे आज मान लीजिए ताज़ा सूर्य का प्रकाश, तो कल बासी थोड़े ना हो जाएगा, तो ये चीज़ें होता है नवीकरणीय, ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो सूर्य है। ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत सूर्य एक प्राकृतिक स्रोत है, हम लोग सूर्य को थोड़े ना कहीं से लाते हैं। अगला क्वेश्चन ये देखिए, तो सोलर से एनर्जी मिलता है, ऊर्जा का मतलब सोलर से भी तो बिजली उत्पन्न होता है। तो सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से संसाधन है, पुनः पूर्ति योग्य, इसे बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं तो पुनः पूर्ति योग्य हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, लौह अयस्क। लौह अयस्क का मतलब समझते हैं, जिसमें लोहा की मात्रा हो, तो लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो ये खत्म हो जाता है, तो ये हो जाएगा कौन? अनवीकरणीय संसाधन ये हो जाएगा। अब आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट बाबू, मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक है, तट रेखा के कितने किलोमीटर सीमा को अपवर्जक क्षेत्र कहते हैं? तो आपको बता दे रहे हैं 200 नॉटिकल माइल। अब कहेगा का दून क्वेश्चन पूछ दिए सर, समझ में नहीं है बाबू, आपको समझ में आएगा। नॉटिकल माइल जैसे मान लीजिए कि दूरी को नापते हैं ना किलोमीटर में, तो रोड वाला दूरी को नापते हैं किलोमीटर में, लेकिन समुद्र के बीच जो दूरी नापा जाता है ना उसे नॉटिकल माइल में नापा जाता है। किसमें? नॉटिकल माइल में। तो मान लीजिए कि आप ये इंडिया हो गया, और ये इंडिया अगर हो गया तो बाबू इस इलाका में समुद्र में जितना अंदर इधर जाइएगा तो ये समुद्र है, तो समुद्र में कितना दूर तक हम लोगों का इंडिया का कब्जा है और कितना दूसरे देश का हो जाएगा, इसी को बोलते हैं क्या, अपवर्जक क्षेत्र। तो नीचे आपको एक बहुत बड़ा फिगर बनाया है यहाँ पे भारत का, और इसी में आपको समझा दे रहे हैं अपवर्जक क्षेत्र क्या होता है। यहाँ देखिए, पहले तो एक नॉटिकल माइल में एक पॉइंट पाँच आठ पाँच दो किलोमीटर होता है, लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर से ऊपर होता है किलोमीटर एक नॉटिकल माइल में। यहाँ देखिए समुद्र तल से, ये मान लीजिए कि समुद्र का ये आधार हो गया, यहाँ से अगर आप बारह नॉटिकल माइल जाते हैं तो इसे कहते हैं प्रादेशिक क्षेत्र, और यहीं से अगर आप चौबीस जाते हैं तो इसे संलग्न क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, और यहीं से आप दो सौ नॉटिकल माइल जाते हैं तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, आर्थिक क्षेत्र या अपवर्जक क्षेत्र जो लिखे थे ना वो कहते हैं। तो ये याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, इस पर देखो अब यहाँ कोई चीज़ निकलेगा ना तो इस पर संपत्ति पर हमारा अधिकार होगा, लेकिन यहाँ से कोई अगर जहाज विदेश की जाएगी तो हम लोग रोक नहीं सकते हैं, लेकिन यही अगर इसमें घुस जाए, ठीक है, संलग्न क्षेत्र में एकदम समझ जाओ कि मार हो जाएगा। ठीक है, और यही अगर यहाँ से चल जाए, देखिए ये प्रादेशिक जल का मतलब होता है जिस तरह जितना अधिकार हमारे अंदर वाले क्षेत्र पर है ना उतना ही अधिकार ये पूरा हमारा है, ये सब ओरिजिनल है। ठीक है, यहाँ से जहाज जा सकती है लेकिन परमिशन लेके, यहाँ से आराम से जा सकती है लेकिन कुछ निकालेगी नहीं, निकालेगी तो वो किसका हो जाएगा, इंडिया का हो जाएगा, उसी को अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा, फिर आपको ये PDF free of cost, tension नहीं लेना है। देखिए हमको इसमें आपको एक रुपया नहीं चाहिए, लेकिन हाँ एक चीज़ तो चाहिए, क्या चाहिए, आपका रिजल्ट चाहिए। रिजल्ट के दिन आपको ये बताना है, कमेंट जरूर करना है कि सर मेरा बहुत अच्छा रिजल्ट हुआ है, ठीक है, ये ज़रूर आप बताना है। और आपको नंबर दिया जाएगा उस पर अपना मतलब फ़ोटो वगैरह सेंड कर देना है, ठीक है। यहाँ देखिए ये पूरा का पूरा अपवर्जक क्षेत्र लिख दिए हैं, 200 किलोमीटर के इलाका को क्या बोलते हैं, अपवर्जक क्षेत्र। उधर नॉटिकल माइल भी हो जाएगा, किताब में थोड़ा सा डाउट दिया है। यहाँ देखिए समुद्र क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र तक क्या राष्ट्रीय संपदा होती है, 19.2 किलोमीटर तक ये हमारा अपना संपत्ति होता है इसमें। अब कहेगा सर ये तो 19 बोल दिया, देखिए बाबू यहाँ से यहाँ 24 हुआ ना, यहाँ से यहाँ 24 देखो तो यहाँ पे लिखे हैं 24, जूम करते हैं यहाँ से लेकर के और ये ग्रीन वाला तक 24 है, तो इसी के अंदर में हमारा राजनीतिक सीमा काम करेगा, ठीक है, मतलब नेता होता वाला पावर। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, कोयला किस प्रकार का संसाधन है? आप बताइए तो कोयला किस प्रकार का संसाधन? अनवीकरणीय संसाधन है। कैसे अनवीकरण? वैसे अजैव भी हो जाएगा, इसमें जान नहीं होता है, तो ये दोनों आपका आंसर हो जाएगा, लेकिन दोनों नहीं देता है कभी भी, हमेशा देगा तो या तो ये देगा, ये देगा, इनमें से कोई नहीं, दोनों ऐसे करके दे देता है, ठीक है। अगला देखिए, संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व किस पर निर्भर करता है? उपयोगिता पर। अच्छा बताइए संसाधन किसे कहते हैं? जो हमारे उपयोग में आए उसी को संसाधन कहते हैं। जिमरमैन क्या बोले हैं? संसाधन किसी को मत मानिए, ठीक है, संसाधन होते नहीं हैं, बनते हैं, उपयोग में आए तभी संसाधन है। जैसे मान लीजिए आप अभी फ़ोन से पढ़ रहे हैं तो फ़ोन आपके लिए अभी संसाधन है। संसाधन किसे कहते हैं? जो काम में आए, जो उपयोग में आए। अगर वो कोई काम नहीं आ रहा है तो संसाधन नहीं है। फूटा हुआ फ़ोन घर पे होगा ना, नहीं है संसाधन, काम ही नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए, चलिए बात, गिरजाघर किस प्रकार का संसाधन है भाई? तो ये सामुदायिक संसाधन है। गिरजाघर वगैरह, मंदिर, मस्जिद, ये किसी एक व्यक्ति का नहीं होता है, किसी एक समुदाय का होता है, तो ये सामुदायिक संसाधन है। तो पूरा का पूरा यहाँ चारों के चारों संसाधन को हम लिख दिए हैं। व्यक्तिगत संसाधन जिस पर हमारा अपना अधिकार हो, जैसे बाग बगीचा अपना होता है, तालाब होता है, हमारा निजी संपत्ति होता है। सामुदायिक संसाधन जो कि एक पूरे पूरे किसी धर्म का हो, ठीक है, जैसे कि मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, ठीक है, पिकनिक स्थान, मैदान, ये सब जितना भी गुरुद्वारा वगैरह है, सब ये सामुदायिक है, किसी एक समुदाय का है। राष्ट्रीय संसाधन किसे कहते हैं? तो जिस संपत्ति पर पूरे देश का अधिकार हो, जैसे मान लीजिए सड़क, तो सड़क किसी जात पात का नहीं होता है, पूरे देश का होता है, तो ये सड़क, स्कूल वगैरह क्या है, राष्ट्रीय संसाधन हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन किसे कहते हैं?
तो ऐसा संसाधन जिस पर पूरे विदेशों का भी अधिकार है, जैसे ज्वालामुखी जमीन के अंदर फटेगा। सूर्य, सूर्य एक आदमी का नहीं है, किसी एक देश का, ये सूर्य पूरे देश में, ऐसा नहीं ना कि सोच रहा है कि सोच रहे हैं कि आज इंडिया में धूप देते तो ठीक रहता क्योंकि इंडिया में ज़्यादा ठंडा पड़ा है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। उस पर ये पूरे विश्व को सूर्य का प्रकाश मिलता है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है। यहाँ आप भी जा सकते हैं, वैसे कोई नहीं जा सकता है। चांद पर आप भी अपना चांद वाला प्रेक्षण करने के लिए भेज सकते हैं, कोई और भी जा सकता है, कोई भी जा सकता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है, ठीक है। यहाँ पे आपको बता दिए। और कितना दूर तक अंतर्राष्ट्रीय संसाधन होता है यहाँ लिख दिए हैं। देखिए, तट से, तट माने किनारा से 200 नॉटिकल माइल वाले इलाका में जो संपत्ति निकलेगी, किलोमीटर लिखा गया, उसे हम लोग क्या कहेंगे, अपना अंतर्राष्ट्रीय सीमा कहेंगे, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। चलिए, चूना पत्थर और पायराइट के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है भाई? चूना पत्थर कहाँ होता है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड या फिर बिहार? आपको ये कमेंट में बताना है चूना पत्थर और ये कहाँ होता है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपको कमेंट में बताना होगा क्योंकि ये बहुत आसान है। खाली चूना पत्थर कमेंट कर दीजिए ना, खाली चूना पत्थर बता दीजिए कहाँ होता है, ठीक है। वहीं फिर आप पायराइट भी बता सकते हैं। ये आपके लिए क्वेश्चन है, सबका आंसर आना चाहिए, ठीक है। चलिए ये भी बता दीजिए, नहीं ये भी बता दीजिए। हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत कुछ है लेकिन पेटी भरने के लिए कुछ नहीं। इसका ट्रिक आपको जो आज वाला वीडियो अपलोड हुआ है ना उसमें मिलेगा। तो ये कौन बोले थे? तो ये बोले थे आपके गांधी जी के। पता है हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत कुछ है। इसका ट्रिक है ना कि मेगा को पटा के जब तुम किसी को पटा लोगे तो उसको खिलाना पड़ेगा ना, शादी विवाह करोगे तो, तो वही वाला ट्रिक आपको उस वीडियो में देखने को मिलेगा पूरा का पूरा। आप अगर एक बार वो देखे होंगे तो ये वाला क्वेश्चन आपसे सब बनेगा। हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत कुछ है, पेटी भरने के लिए कुछ नहीं। पेटी ओटी की बात गांधी जी की है, ठीक है। ये देखिए नर्मदा बचाओ आंदोलन नर्मदा नदी पर है, ठीक है। और ये सरदार सरोवर बांध बनाया गया था। और ये आंदोलन किसने चलाया था? तो मेगा पाटेकर, बताए थे ना, मेगा को पटाके, ठीक है, मेगा को पटाके। तो मेगा पाटेकर ने नर्मदा बचाओ आंदोलन चलाया था। और ये नर्मदा नदी पर, और नर्मदा नदी है कहाँ? तो ये गुजरात में है, जहाँ पे एक नदी ऐसे बह रही थी, ऐसे मान लो भारत हो गया, ऐसे कटोरा वाला ऐसे मान लो भारत हो गया, यहाँ से नदी बह रही है और यहीं पे बांध बनाया गया जिस बांध का नाम है सरदार सरोवर। अब ये याद कैसे रखिएगा? तो आप बताइए, सरदार जी लोग होते हैं पाजी लोग, सड्डा पुत्र बोलता है ना सब, तो वही, तो वही हो जाएगा। सरदार जी लोग जो होते हैं वो मर्द की तरह एकदम दिखते हैं, स्ट्रांग, ठीक है। तो वही याद रखिएगा, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर, ठीक है, मेगा पाटकर ने आंदोलन चलाया था। अगला यहाँ पे चिपको आंदोलन, ठीक है। अब सुंदर देखोगे तो चिपकिए जाओगे, ठीक है, तो यही बात है। सुंदर चिपको आंदोलन सुंदर लाल बहुगुणा कब? उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में, ये याद रखिएगा चिपको आंदोलन।
चलिए, नर्मदा बचाओ आंदोलन निम्नलिखित में से किस बांध से संबंधित है? नर्मदा किस बांध से संबंधित है? तो आप बताइए, सरदार जी लोग हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब भाखड़ा नांगल बांध की बात अगर करें तो आपसे ये पूछेगा नागल, ठीक है, तो ये आगे क्वेश्चन मिल जाएगा। चिपको आंदोलन का नेतृत्व कौन कर रहा था? सुंदरलाल बहुगुणा, जिसमें देखिए औरतें पेड़ से चिपक करके और पेड़ों का बचाव कर रही थी, फिर भी राजा इन लोगों को क्या किया था? कटवा दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, आ जाइए, ये भी बहुत ही मस्त है। ये देखिए तो सुंदरलाल बहुगुणा ये जो हुआ था ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड के चमोली जिला में चिपको आंदोलन हुआ था, जिसका नेतृत्व सुंदरलाल बहुगुणा कर रहे थे। लेकिन एक और पेड़ से चिपक करके जान दिया गया था राजस्थान में 1931 में। रट लीजिए, चार चार बार पूछा है। उन्नीस सॉरी सत्रह सौ इकतीस में अमृता देवी बिश्नोई राजस्थान की थी। बिश्नोई के एक पूरा का पूरा जाति होता है बिश्नोई। अमृता देवी बिश्नोई ने राजस्थान में खेजड़ी वृक्ष था, वृक्ष का नाम क्या था? खेजड़ी वृक्ष की कटाई हो रही थी, जोधपुर जिला वगैरह है, और इसी को बचाने के लिए पेड़ से चिपकी थी 1931 में। अब आप बताइए चिपको आंदोलन, कमेंट कीजिएगा, चिपको आंदोलन की शुरुआत कब और किसने की थी? अगला क्वेश्चन कमेंट कीजिए, याद हो जाएगा। लापरवाही कीजिए, क्या याद करें सर, क्या कमेंट करें, हमको तो याद है, लेकिन सोच लीजिएगा वहाँ दिक्कत हो जाएगा, इसीलिए आज जितना कह रहे हैं उतना कर लीजिए, ठीक है, इसके बाद से आप मत कीजिएगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व करता नर्मदा बचाओ मेड-, मेधा पाटेकर, बताए थे ना, मर्द की तरह दिख रहा है भाई तो पटा लें। भारत में किस स्थान पर सर्वाधिक वर्षा होती है? मासीराम। कहाँ पे होती है? मासीराम में होती है। मासीराम कहाँ है? असम वाला, मेघालय वाला इलाका हो जाएगा, ठीक है, असम मेघालय वाला, मासी मौसी राम लिख दिए। ये देखिए, तरुण भारत संघ किस राज्य की एनजीओ है? राजस्थान की एनजीओ है तरुण भारत संघ, ठीक है, जल से संबंधित है तरुण भारत संघ। अब देखिए, संसाधन का विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में बोला गया कि सुनो ना, जितना हमारे पास संसाधन बचा हुआ है इसका विवेकपूर्ण यानी सोच समझ के इस्तेमाल करें। पता है, संसाधन का विवेकपूर्ण इस्तेमाल करना संसाधन नियोजन कहलाता है। ये भी अब एक डेफिनेशन रट लीजिए, संसाधन नियोजन, ठीक है, नियोजन ये दो नंबर में पूछा है, नियोजन किसे कहते हैं? तो संसाधन का विवेकपूर्ण यानी सोच समझ के इस्तेमाल करना। मान लीजिए आपके पास फ़ोन है, तो फ़ोन है यानी संसाधन है, जो काम में आ जाए उसे संसाधन कहते हैं, तो उसका सोच समझ के आप इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। यूं ही बैटरी बर्बाद कीजिएगा, जिस दिन लाइट नहीं रहेगा उस दिन दिक्कत हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संसाधन का संरक्षण, क्लब ऑफ रोम, याद रखिएगा, क्लब ऑफ रोम में संसाधन संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ में सबसे पहले वकालत किया गया। आपसे पूछा जाएगा क्लब ऑफ रोम ने संसाधन नियोजन पर वकालत कब की, तो उन्नीस सौ अड़सठ। देखो पूरे इस पूरे टेंथ क्लास के Geography में उन्नीस सौ अड़सठ बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो इन चार जगह मिला है। अब देखिए उन्नीस सौ अड़सठ में ही अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ है, उन्नीस सौ अड़सठ में ही संसाधन नियोजन को विवेकपूर्ण इस्तेमाल करने को बोला गया था। तो इतना सब है उन्नीस सौ। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा अफ्रीकी कन्वेंशन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था।
उन्नीस सौ सतासी में देखो क्या हुआ था, ब्रंटलैंड आयोग ने संसाधन संरक्षण पर बल दिया। याद रखिए ब्रंटलैंड आयोग उन्नीस सौ सतासी, ठीक है। और ये ब्रंटलैंड आयोग करता क्या है कि सतत विकास की संकल्पना करता है, यानी सतत विकास की संकल्पना दी है, सतत विकास के बारे में बताए हैं। अगला क्वेश्चन का आंसर आप फटाक से दीजिए। तो देखें, संसाधन यानी सर्वप्रथम संसाधन को संरक्षण करने के लिए किसने वकालत की थी? यहाँ आयोग, योजना आयोग, नीति आयोग, क्लब ऑफ रोम या फिर ब्रंटलैंड आयोग। तो ये हो जाएगा क्लब ऑफ रोम। कब दी थी ये कमेंट आप कीजिए। क्लब ऑफ रोम ने वकालत कब की थी? अफ्रीकी कन्वेंशन कब हुआ था? अभी बताए थे ना उन्नीस सौ अड़सठ, ये पूछा गया है, ये भी दो हज़ार दो, अब इतना ध्यान नहीं आ रहा लेकिन ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ देखिए, संसाधन संरक्षण पर पहली बार क्लब ऑफ रोम ने, वही बात है उन्नीस सौ अड़सठ। फटाफट आंसर देते चलिए, यहाँ लिख भी दिए हैं आपको। और ये नोट्स अगर चाहिए इसको एक बार खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा, ये पूरा का पूरा पीडीएफ लेकर के आप, ठीक है। यहाँ देखिए उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरो में कौन सा सम्मेलन हुआ था? तो आपको पता होना चाहिए कि पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। इसका ट्रिक तो इतना शानदार है, एक लड़की थी, पता है, उस लड़की को ना बाइक चलाने का शौक था, गाड़ी चलाने का। तो देखो trick, Riya Audi new five plus क्यों जो रही हो? क्योंकि रिया ना ऑडी जोड़ रही है, वो भी एकदम नया फाइव प्लस जो रही है। तो यहाँ देखिए, पहला पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरियो में हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, याद हुआ? ऑडी यानी रियो डी आ गया ना, रियो डी जेनेरियो, ठीक है, याद रखिएगा। दूसरा यहाँ पे न्यू फाइव प्लस, तो यहाँ पे हो जाएगा न्यूयॉर्क में हुआ था पृथ्वी सम्मेलन, न्यू से न्यूयॉर्क, इसे प्लस फाइव सम्मेलन कहते हैं उन्नीस सौ ये पाँच साल के अंतराल पर सब हुआ है। कितने साल के अंतराल पर? पाँच साल के अंतराल पर, ठीक है। और तीसरा पृथ्वी सम्मेलन जोहान्सबर्ग में हुआ था, तीसरा कहाँ पे? जो दो हज़ार दो में। अब यहाँ पे एक समझिएगा डाउट, ये मत समझिएगा कि क्योटो, हम ये सिर्फ बताएं क्योटो सम्मेलन ये कब हुआ था, उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। ये मत सोचिएगा सर ये, ये भी न्यूयॉर्क में हुआ था, न्यूयॉर्क में नहीं हुआ था, ये जापान का क्योटो है, ठीक है, जापान शहर का एक क्योटो जगह है, वहाँ का बोल रहे हैं। ट्रिक याद हुआ? कमेंट कीजिए तो trick. Riya Audi new five plus क्यों जो रही हो? यहाँ पे तीनों पृथ्वी सम्मेलन का जगह लिखा गया, पहला रियो डी जेनेरियो में, दूसरा न्यूयॉर्क में, तीसरा जोहान्सबर्ग में, ठीक है। कितना साल पर? तो बानवे से शुरू हुआ है, बानवे, संतानवे या दो हज़ार दो। लेकिन एक और है क्योटो सम्मेलन। ये क्योटो सम्मेलन होता क्या है? तो पृथ्वी को बचाने के लिए, क्योंकि पृथ्वी पर मतलब जितने भी प्रदूषित करने वाली गैसें हैं वो बढ़ रही थी, तो पृथ्वी को बचाने के लिए जापान में क्योटो सम्मेलन हुआ, ठीक है। वो कब हुआ? उन्नीस सौ संतानवे में ही हुआ था। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो ग्लोबल वार्मिंग होता है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग यानी कि कोई भी प्रदूषण करने वाली गैसें जब ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो अम्ल की वर्षा होती है, तेजाब की बारिश, जिससे पूरा फसल बर्बाद हो जाएगा, शरीर पर पड़ेगा पूरा फेयर भी दह के चमड़ा भी ले लेगा, ठीक है। तो इसीलिए भाई वो कौन कौन सी खतरनाक गैसें हैं जो उसके बढ़ने के कारण ग्लोबल वार्मिंग होता है, उसका भी ट्रिक नीचे आपको मिलेगा। यहाँ देखिए, ये भी मस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको कमेंट जरूर कीजिएगा। विश्व प्रथम शिखर सम्मेलन 1972 में स्कॉट होम में हुआ था, ठीक है। विश्व में सबसे पहले पृथ्वी सम्मेलन, सॉरी शिखर सम्मेलन, विश्व शिखर सम्मेलन स्कॉट होम। आप स्कॉट पहनते हैं? नहीं पहनते हैं, पहनती हैं, तो स्कॉट होम याद रखिएगा विश्व शिखर सम्मेलन। क्योटो सम्मेलन कब हुआ था? तो आपको बताया था ना उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, ठीक है। अगला यहाँ पे देखिए, ग्लोबल वार्मिंग से पृथ्वी को बचाने के लिए जापान के क्योटो में दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में ये सम्मेलन बनाया गया था, ठीक है। यहाँ देखिए इसमें कितने देश भाग लिए? एक सौ उनसठ देशों ने भाग लिया था क्योटो सम्मेलन में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पर्यावरण संरक्षण हेतु पहला विश्व शिखर सम्मेलन आ गया ना, स्कॉट होम, याद रखिएगा स्कॉट होम। यहाँ पे देखिए एक और चीज, ये हम क्यों ऐसा कर दिए हैं ताकि आप जब भी आपको ये पीडीएफ मिले तो आप आंसर आराम से इसको देख सकें, क्योंकि एग्जाम का समय बहुत नज़दीक है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में स्कॉट होम हो गया। तत्पश्चात पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। यहीं पे डिसाइड किया गया कि हर पाँच जून को पर्यावरण दिवस हम लोग मनाएंगे, तो मनाते ही हैं हम लोग। स्मॉल इट इज़ ब्यूटीफुल किसकी रचना है? तो ये है सुमशेर की पुस्तक है। सुमशेर ने एक पुस्तक लिखा था स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल, और इस पुस्तक के पाठ में गांधी जी के बारे में लिखा था, गांधी जी के बारे में चर्चा हुआ था। यहाँ देखिए स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल उन्नीस सौ चौहत्तर, रट लीजिए, उन्हें कमेंट कीजिए तो स्मॉल चौहत्तर, ठीक है, स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल गांधी जी के विचारों को इसमें लिखा गया है। यहाँ देखिए प्रथम पृथ्वी सम्मेलन, ट्रिक याद है, न्यू फाइव प्लस चाहिए ना, तो रियो डी जनेरियो, रिया को चाहिए था, तो पहले रियो डी जनेरियो में। अब आ जाइए यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग के संरक्षण हेतु ये सब किया गया था। अच्छा, ये पृथ्वी सम्मेलन यानी मीटिंग क्यों बैठाया गया था? तो भाई फालतू और, अ, क्या बोलते हैं प्रदूषण करने वाली गैसें अपने वायुमंडल में बढ़ रही थी, तो इसको भाई चिंता बढ़ा सबको, तो सबने मीटिंग बुलाया, इसी को पृथ्वी सम्मेलन कहते हैं, ठीक है। ये उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुआ है। कब से? उन्नीस सौ बानवे। और एक एजेंडा बोला जाता है, एजेंडा इक्कीस कब पारित हुआ? पृथ्वी सम्मेलन, देखो ये भी एजेंडा इक्कीस पृथ्वी को बचाने के लिए ही नियम लगा है, तो एजेंडा इक्कीस उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ था। ट्रिक कैसे है, इस सब को जोड़िएगा ना, इस सब को, तो इक्कीस आ जाएगा। एक बार देख लीजिए, तो एजेंडा इक्कीस उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ठीक है, जिसमें यहाँ पे देख लीजिए कि एक सौ अठहत्तर देश के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। यहाँ पे पूरा का पूरा हम डेटा आपको लिख दिए हैं। द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन जिसे फाइव प्लस भी कहते हैं, या क्योटो सम्मेलन है, ग्रीन हाउस प्रभाव लिख दिया ना, ग्रीन हाउस सम्मेलन कब हुआ था? ये भी संतानवे में हुआ था, इसी को क्योटो सम्मेलन भी कहते हैं। एक सौ उनसठ देशों ने भाग लिया था। और हाँ, एक और चीज, और इसी सम्मेलन, इस सम्मेलन को मॉन्ट्रियल समझौता अठारह सौ सतासी का विस्तार माना जाता है, उन्नीस सौ सतासी का विस्तार माना जाता है। इसको रट लीजिए। आपसे पूछा जाएगा कि मो-, मॉन्ट्रियल समझौता उन्नीस सौ सतासी किसका विस्तार है, तो क्योटो सम्मेलन का विस्तार है। चलिए, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? उन्नीस सौ संतानवे, प्रथम उन्नीस सौ बानवे, बानवे से ही शुरू हुआ था, याद रखिएगा।
इनमें से कौन गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो ऑक्सीजन नहीं, ऑक्सीजन ज़्यादा बढ़ेगा तो ऐसे थोड़ी कि तेजाबी बारिश होगा। ट्रिक याद कर लीजिए, छः के छः गैस जो बहुत ही खतरनाक होती हैं। मीठे फलों को मान लीजिए कि आप अपने वाइफ के साथ कहीं जा रहे हैं और अगर जा रहे हैं तो वहाँ बार बार मीठे को हंस के खा रही है, हंस के खा रही है, मान लीजिए सड़क गया तब, तो यहाँ देखिए मीठे फलों को हंस के सफ़र में नो खाओ, तो मीठे से मीथेन हो जाएगा, फलों से पर फ्लोरो हो जाएगा, को सी ओ से को तो सी ओ टू गैस में नुकसान करता है, एच एफ सी से हंस हो जाएगा, सफ़र से सल्फर हेक्साक्लोराइड हो जाएगा और नो से N O N two O हो जाएगा। ठीक है, तो ये जितना भी है ये पूरा का पूरा ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार गैसें हैं। अच्छा लगे तो ये ट्रिक एक बार कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, अब लग रहा है कि आपको कि क्या कमेंट करें सर, बहुत लिखना पड़ता है, अरे अभी ना मेहनत करना है। किस सम्मेलन आ गया ना, किस सम्मेलन को आप खुद बताइए बाबू। मॉन्ट्रियल सम्मेलन उन्नीस सौ सतासी का विस्तार माना जाता है। अगर ऊपर अच्छा से समझे होंगे ना तो बता दीजिएगा। वैसे यहाँ लगा दिए ठीक, क्योटो सम्मेलन, क्यों क्योटो, ठीक है। यहाँ देखिए भारत में कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदानी क्षेत्र है, तो यहाँ पे याद रखिएगा तिरालीस परसेंट। यहाँ पूरा डेटा लिख दिए पूरे। अगर भारत की बात करें, मान लीजिए कि अपना गोल एगो भारत बना दे रहे हैं, ठीक, तो यहाँ मैदानी क्षेत्र माने जमीन है फोर्टी थ्री परसेंट, कितना है तिरालीस परसेंट, ये पूरा का पूरा जमीन है। उसके बाद से यहाँ देखिए एक और चीज़ हटा दीजिए, उसके बाद से सत्ताईस परसेंट आपका क्या हो जाएगा, फोर्टी, यहाँ पे सत्ताईस परसेंट आपका हो गया पठार, ठीक। उसके बाद से अगला यहाँ पे देखिए ये वाला ले लेते हैं, ठीक। उसके बाद से तीस परसेंट हो जाएगा आपका पर्वत, तीस परसेंट क्या हो जाएगा पर्वत, याद रखिएगा। ये आपका हो जाएगा कौन, ये मैदान हो गया यानी कि ज़मीन वाला इलाका, ये आपका पठार वाला इलाका, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा पर्वत वाला इलाका। कौन वाला इलाका, पर्वत वाला इलाका हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा तिरालीस है ज़मीन, सत्ताईस है पठार, रट लीजिए सत्ताईस है पठार और तीस है पर्वत, ठीक है। इसे प्लस फाइव सम्मेलन ये तो जानते ही हो, प्लस फाइव सम्मेलन बताओ कब हुआ था। प्लस फाइव सम्मेलन इस किसको कहते हैं, तो देखिए द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन को प्लस फाइव सम्मेलन भी कहते हैं। अब प्लस फाइव नाम क्यों पड़ा, क्योंकि पाँच पाँच साल के अंतराल पर है। उन्नीस सौ बानवे पहल, अरे यार बड़ा बेकार मार्कर ले लिए हैं जी, ये वाला ले ले ऐसे, ठीक। पहला ये हो गया, दूसरा इसके पाँच साल बाद हो गया था उन्नीस सौ संतानवे, और तीसरा हो गया दो हज़ार दो। तो जैसे ही ये पाँच साल पर किया गया ना, तो इसी सम्मेलन को प्लस फाइव बोल दिया गया, ठीक है, प्लस फाइव सम्मेलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण संरक्षण हेतु पहला विश्व शिखर सम्मेलन स्टॉकहोम में हुआ था। बता स्कॉट होम, स्टॉकहोम हो गया, स्कॉट होम या स्टॉकहोम दोनों हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में कितने प्रतिशत भूभाग पर पठार है? अभी बता ना, पठार सत्ताईस है, ठीक है, पठार कितना है सत्ताईस है। पर्वत कितना है, तो यहाँ पूरा का पूरा देख लीजिए तीस परसेंट है, कितना है तीस परसेंट पर्वत। ऐसी पर्वत से हमेशा नदियाँ बहती रहती हैं, ठीक है, बारहमासी नदी यानी कि बारह महीना नदी बहती रहती है। पर्वत ही ना क्या होता है, माने पघिल जाता है, पिघलना समझते हो ना, वही हो जाएगा। तो ये वाला हो जाएगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक किस मिट्टी का विस्तार है? तो जलोढ़ का है। जलोढ़ में बड़ी ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होता है। हम लोग यहाँ बिहार और उत्तर प्रदेश, आ, क्या बोलते हैं, हरियाणा, पंजाब, ये सब जगह जलोढ़ पाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा जलोढ़। अब बात करते हैं मिट्टी का, तो थोड़ा सा मिट्टी के बारे में समझ लेते हैं। यहाँ देखिए सभी मिट्टियों के बारे में यहाँ पूरा का पूरा हम एक्सप्लेन कर दिए हैं कि मिट्टी जलोढ़ है। उत्तर भारत में मिट्टी जो होता है ये पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, सर्वाधिक उपजाऊ होता है। ठीक है, अब देखिए इतना ना उपजाऊ होता है कि हम लोग खुशी से एकदम लोटाने पटाने लगते हैं। तो यहाँ पोटास पटाने लगते हैं, फास्फोरस एकदम फोर फाड़ देते हैं, लोटा के अपना हाथ पैर फोर फाड़ लेते हैं, और चूना पत्थर। ठीक है, याद रखिएगा ये जलोढ़, क्योंकि हम लोग यहाँ पाया जाता है। काली मृदा को रेगुर मृदा भी कहा जाता है। ये भारत के इस इलाका में पाया जाता है, महाराष्ट्र और गुजरात में, सबसे ज़्यादा गुजरात में, उसके बाद महाराष्ट्र में। इसका ट्रिक है का रे, का रे, काली मिट्टी को रेगुर मृदा भी कहते हैं। ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा कपास होता है। ये ज्वालामुखी के फटने से हुआ है। ठीक है, एल्युमिनियम का लोहा, एल्युमिनियम लोह, लोहा के कारण ये इसका रंग क्या होता है, काला होता है। एल्युमिनियम का लौह अयस्क बोल सकते हैं। लेटेराइट, आ जाओ लेटेराइट, थोड़ा सा ही होता है लेटेराइट। ठीक है, तमिलनाडु और केरल और असम वाले इलाका में लेटेराइट होता है। लोहे के ऑक्साइड, ये ना चार बार क्वेश्चन पूछा गया कि लोहे के ऑक्साइड के कारण इसका रंग, लेटेराइट का रंग लाल हो जाता है। ठीक है, तो लोहे के ऑक्साइड किस मिट्टी में पाया जाता है? तो लेटेराइट में लोहे का ऑक्साइड पाया जाता है। लाल या पीली मृदा, ठीक है, तो लाल होता है, उसमें थोड़ा सा पानी मिला दो तो पीला हो जाता है। यह तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में होता है। सौ सेंटीमीटर से भी कम यहाँ पे वर्षा होती है, इसीलिए ऐसा मिट्टी हो जाता है। मरुस्थलीय मृदा जो होता है वो राजस्थान में होता है। पर्वतीय मृदा आपको पता होना चाहिए, ऊपर वाला इलाका में खाली पर्वत ही है इंडिया में, तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख में ये हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए तो कितना सुंदर जलोढ़ मिट्टी है। इनमें से किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है? अरे यार बिहार है ना, अपन बिहार। ठीक है, यहाँ पे तो पाया जाता है, मरुस्थलीय होता है ना। चलिए, भारत में सबसे अधिक विस्तार किस मिट्टी का है? जलोढ़ का है। सिंपल, कमेंट करते रहिए। यहाँ देखिए सर्वाधिक काली मृदा महाराष्ट्र में, अगर यहाँ पे रहता ना गुजरात तो गुजरात मारते, तो काली मृदा। ठीक है, इसे रेगुर मृदा भी कहते हैं। काली मृदा गुजरात महाराष्ट्र में पाई जाती है, इसे रेगुर भी कहते हैं। ठीक है, इसका ट्रिक है काल, इसमें यानी काल का मतलब होता है काली मृदा में एल्यूमिनियम पाया जाता है, एल से लोहा पाया जाता है काली मृदा में, तो ये याद रखिए, इसी कारण इसका रंग काला हो जाता है। ज्वालामुखी के, यहाँ देखिए थोड़ा सा समझ लीजिए, ज्वालामुखी के विशाल लावे का विघटन, जब नीचे से ज्वालामुखी ऐसे निकला था ना, तो मान लीजिए कि ऐसे निकल के ऐसे होता गया है सब ज्वालामुखी, और बाद में ऐसे होता गया होता गया ऐसे पर्वत की तरह बन गया निकल निकल करके, और यहीं पे जो काला पड़ जाता है तो सूख गया, मिट्टी की तरह हो गया, इसीलिए कौन बन गया, काली मिट्टी बन गया।
अब आ जाइए मिट्टी, देखिए ज़मीन का कितना सुंदर परत है, ठीक है। देखिए हम लोग जब कोई भी चीज़ अनाज वगैरह उपजाते हैं ना तो मात्र थोड़ा सा ही नीचे जाता है, ये नहीं कि चार फीट नीचे दस फीट नीचे चला जाए, थोड़ा सा ही नीचे जाता है। और ये जिस इलाका पर हम लोग खेत की जोताई करते हैं और खाद डालते हैं तो इसी इलाका पर ना जोताई होता है, तो इस इलाका को ह्यूमस कहते हैं। तो मिट्टी की ऊपरी परत को क्या बोलते हैं, ह्यूमस। देखो यहाँ पे जहाँ पे हर चीज़ उपजता है, ठीक है। चलिए यहाँ लिख भी दिए हैं आपको कि मिट्टी की ऊपरी परत को क्या कहते हैं, ह्यूमस कहते हैं। दियारा क्षेत्र किस कृषि के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो दियारा क्षेत्र मक्का के लिए। अब कहिएगा सर ये दियारा क्षेत्र क्या होता है? तो देखो समुद्र वगैरह पानी के किनारे जो इलाका होता है ना, मान लीजिए कि समुद्र के किनारे, उस इलाका को ही दियारा क्षेत्र कहते हैं। वहाँ पे ना कुछ अच्छा नहीं हो पाता है, बार बार पानी आ गया परेशानी का कारण बन जाता है। तो ऐसे क्षेत्र को जो तट के किनारा उसे दियारा क्षेत्र कहते हैं। यहाँ पे देखो लिखे हैं दियारा क्षेत्र का मतलब नदी के बाढ़ मैदान में स्थित एक क्या स्थल रूप, नदी के बाढ़ द्वारा जो मैदान में स्थित एक रूप होता है उसे क्या कहते हैं, दियरा क्षेत्र कहते हैं। नदी के किनारे की खेती को भी दियरा कहते हैं। तंबाकू का खेती ना, खैनी का खेती बड़ी ज़्यादा होता है दियरा क्षेत्र में। किस मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा होती नहीं? ह्यूमस देखो जिस मिट्टी में ह्यूमस होगा ना बड़ी उपजाऊ होगा। तो भाई हम लोग के यहाँ जलोढ़ होता है तो यहाँ तो होता है ह्यूमस। देखो अब बालू वालू में कहाँ कुछ रोपोगे तो होगा जी, नहीं होगा। तो ये मरुस्थलीय में ह्यूमस होता ही नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो तो पर्वतीय मृदा है यहाँ पे, ठीक है। जटिल एवं विविधता बताइए ना कितना जटिल होता है इस खेत को जोतना, कितना मुश्किल होता है, इसमें इतना ना पर्वत पत्थर वगैरह होता है। तो कह रहा है कि जटिल मृदा किसे कहते हैं, तो पर्वतीय मृदा को कहते हैं जटिल मृदा, या इसमें विविधताएं पाई जाती है। हाँ, मेढक का ज़्यादा जनसंख्या बढ़ेगा ना, यहाँ समझिएगा, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाले रसायन, ज़्यादा मेढक पैदा हो रहा है तो उसको रसायन एंड्रीन नामक रसायन से इनका कहानी खत्म हो जाएगा, ये ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। सोपानी कृषि किसे कहते हैं, तो सॉरी सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है, उत्तराखंड। सोपानी का मतलब होता है सीढ़ीनुमा खेती, यहाँ पे खेती होता है पर्वतीय इलाका में होता है, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए कि सोपानी कृषि और समोच्च कृषि पहाड़ के ढालनी क्षेत्र में इसका विस्तार है, ठीक है। यहाँ देखिए कई बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, बारह बीस इक्कीस बाईस, बाबू आप चौबीस में हैं, घबराइए मत। पंजाब में भूमि निम्नीकरण, पंजाब में पता है जमीन में कुछ बाद में उपजता ही नहीं कभी कभी, जानते हो इतना ना वहाँ सिंचाई कर दिया जाता है। देखो कहीं पे पानी बिना फसल नहीं होता है, कहीं पे ज़्यादा पानी हो जाता है तब नहीं होता है। तो पंजाब में इतना पानी दे देता है लोग सिंचाई कि वहाँ पे भूमि निम्नीकरण हो जाता है, उपजाऊ कम उपजाऊ हो जाता है। यहाँ देखिए, हाँ ये आपको साफ लेकिन नहीं दिख रहा होगा। केरल में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो अगर यहाँ पे आपको जूम कर रहे हैं और दिख रहा है तो यहाँ देखिए केरल में लेटेराइट पाया जाता है, लाल रंग होता है। थोड़ा सा यहाँ तमिलनाडु में पाया जाता है, और भी ब्लू कलर कहीं है, हाँ यहाँ देखिए थोड़ा सा उड़ीसा वाला इलाका में पाया जाएगा, और यहाँ पे भी थोड़ा सा असम वगैरह वाला इलाका में थोड़ा सा पाया जाएगा लेटेराइट, ठीक है। तो ये तो वीडियो में आपको साफ दिख रहा होगा, जो आज का वीडियो अपलोड हुआ है चार घंटा लगातार, उसको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा देखिए। देखिए उसको देखिएगा और उसमें कमेंट कीजिए ताकि वीडियो कैसा लगा, और आपका कमेंट देख करके मेरे अंदर मोटिवेशन जगेगा और हम आपके अंदर मोटिवेशन जगाएंगे। यहाँ देखिए, मरुस्थलीय मृदा का विकास किस क्षेत्र में हुआ है? तो मरुस्थलीय बालू वाला राजस्थान में हुआ है, ऐसा हुआ है कि नहीं? अगला क्वेश्चन है, यहाँ देखिए, विश्व के कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागर में है? आपको पता है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा तीन हिस्सा जल ही है। तो मान लीजिए कि ये पूरा का पूरा ये सब जल है, ठीक है, तो कितना प्रतिशत? लगभग छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत सिर्फ पानी ही पानी है, लेकिन सब पानी पीने योग्य नहीं है, तो महासागर है। यहाँ नीचे इसके बारे में हम पूरा लिख दिए हैं, देख लीजिए। विश्व का कुल जल आयतन का छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत महासागर में है और दो पॉइंट पाँच प्रतिशत अलवणीय जल है जो हमारे पीने योग्य है, जिससे पूरा विश्व चल रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। अत्यधिक जल के कारण पृथ्वी का रंग नीला होता है, ये याद रखिएगा। किसके कारण? ज़्यादा जल है ना, इसीलिए दूर से देखने पर पृथ्वी नीला ग्रह की तरह दिखता है। और हाँ, अब तो इतना जल है तो कुछ ना कुछ जल से हम लोग करेंगे ना। तो देखिए, जल से बिजली बनाते हैं। पूरे भारत में बाईस प्रतिशत बिजली किससे बनता है? जल स्रोत से आता है, ठीक है। आज साठ से सत्तर परसेंट बिजली कोयला से बनता है, ठीक है। चलिए इसको समझिए। जल गोलार्ध, गोलार्ध माने गोला का गोलार्ध, आधा हिस्सा को गोलार्ध कहते हैं। तो देखिए, तो सबसे ज़्यादा नीचे ब्लू ब्लू दिख रहा है ना, तो नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध को जल गोलार्ध कहते हैं। तो देखिए, तो यहाँ कहीं है ऑप्शन में दक्षिणी गोलार्ध को क्या कहते हैं? जल गोलार्ध। पृथ्वी को ऐसे बना दिए हैं, देख लीजिए। और यहाँ पे नीचे वाला जल ज़्यादा है ना, ऊपर देखिए हरा हरा है, जमीन वगैरह है, लेकिन नीचे वाला पानी की तरफ ब्लू ब्लू है, आज ब्लू है पानी पानी, तो वही वाला है। अगला देखिए यहाँ पे, अधिकांश जल पृथ्वी पर दक्षिणी गोलार्ध में है, ये तो लिख दिए, इसे जल गोलार्ध करते हैं। स्थल गोलार्ध ऊपर होता है, उत्तरी गोलार्ध में। पचहत्तर परसेंट मृदु जल अटलांटिक में होता है, अब बर्फ के रूप में अटलांटिक में होगा, ठीक है। ग्रीनलैंड में, पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ के रूप में पाया जाता है। पच्चीस प्रतिशत मात्र स्वच्छ भूमिगत जल है, जमीन के नीचे पच्चीस प्रतिशत है, ठीक है। पूरे हंड्रेड परसेंट की बात करें तब। अब सुनिए ना, अब सोचिए कि पूरे पृथ्वी में नीचे वाला तो सबसे पहले जल हो गया, अब जो इसमें बचा तो इसको अगर हम हंड्रेड परसेंट अगर मान लें, ठीक है, तो पचहत्तर परसेंट ना पर्वते में रहता है, इसको भी नहीं पी सकते हैं, और मात्र पच्चीस परसेंट इसका ऊपर वाले का हम लोग को पीने योग्य होता है। प्राणियों के, इंसान के शरीर में भी होता है जल, कितना परसेंट? पैंसठ परसेंट किताब में दिया, वैसे कहीं सत्तर देता है, कहीं साठ देता है, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए हैं, आप देख लीजिएगा।
प्राणियों में पैंसठ परसेंट जल होता है, पौधों में अगर बात करें तो पैंसठ से निन्यानवे परसेंट तक जल विद्यमान है। एक वैज्ञानिक थे, विशेषज्ञ मान लीजिए Geography के, जिनका नाम था फाल्कन मार्क। क्या नाम था? फाल्कन मार्क। ये स्वीडन के थे, स्वीडन के थे। इन्होंने कहा था कि पता है एक इंसान अपना जल खर्चा करता है, एक इंसान अगर जल कितना खर्चा कर पाता है रोज रोज, तो एक हज़ार, एक घन मीटर यहाँ जगह खोद दीजिए। घन का मतलब होता है आप जो भी गड्ढा खोदिए, लंबाई भी एक हज़ार, चौड़ाई भी एक हज़ार, ऊंचाई सब माने मिला जुला करके एक घन मीटर गड्ढा खोदिए तो उतना जितना उसमें पानी आएगा ना, उतना हर रोज इंसान एक दिन में खर्च करता है। ये फाल्कन ने अनुमान लगाया। बाईस प्रतिशत तो ये बता दिए कि इससे बिजली बनता है। फाल्कन कहाँ के निवासी थे? तो फाल्कन स्वीडन के निवासी थे। बड़ी स्वीट है फाल्कन, ठीक है। फल स्वीट लगता है कि नहीं? स्वीट होता है। फल क्या होता है? मीठा होता है, स्वीट। तो स्वीडन याद रखो। अब यहाँ देखो, भारत में लगभग कुल विद्युत का कितना प्रतिशत जल से होता है? तो बाईस प्रतिशत जल से प्राप्त होता है, और यहाँ साठ से सत्तर प्रतिशत किससे होता है? कोयला से होता है। अब आ जाओ नागार्जुन सागर परियोजना। आप बताइए अर्जुन और अर्जुन को कौन समझा रहा था महाभारत में? कृष्ण भगवान ना। तो हो जाएगा नागार्जुन, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है, ये याद रखेंगे। अब थोड़ा सा इसको डीपली समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, अगर इंडिया का मैप बनाए तो ये हो गया तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, सॉरी ये हो गया आपका तेलंगाना और ये हो गया आंध्र प्रदेश। इसी के बॉर्डर पे यहाँ पे एक बना दिया गया है बांध, ठीक है, यही वाला बांध यहाँ पे दिख रहा है ना, इसी के बीच में बांध बनाया गया, कृष्णा नदी पर बांध बनाया गया है। भारत परियोजना को भारत का मंदिर किसने कहा है? तो पता है कोई पंडित जी ही ना मंदिर का बात करेंगे, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा है, ठीक है। यहाँ देखिए तो भारत की सबसे पहली परियोजना, सबसे पहले देखा गया कि भाई इंडिया में पैसा वैसा कमाने का कोई धन उपाय नहीं है, सब अंग्रेज लूट के लेके चला गया। तो यहाँ जो नदी है ना, नदी पर बांध बना देते हैं। बांध बनाएंगे तो बहुत फायदा है, एक तो सड़क बन जाएगा, सड़क बनने के बाद से ऊपर से बांध जो बनेगा तो उससे हम बिजली उत्पादन कर सकते हैं, तो उसके बाद से नहर बना सकते हैं। तो सबसे पहले किस नदी का पानी रोका गया था? तो दामोदर नदी घाटी परियोजना सबसे पहले बनाया गया था, इसे बंगाल का शोक कहते हैं। तो आप बताइए कि दामोदर को बंगाल का शोक कहते हैं तो बिहार का शोक किसे कहते हैं? आप बताइए। वैसे यहाँ लिख दिए हैं। बिहार की पहली परियोजना सोन नदी है, याद रखिएगा बिहार की पहली परियोजना सोन नदी है। यहाँ देखिएगा थोड़ा सा आप पता नहीं आपको समझ में आएगा कि नहीं, ये वर्ल्ड मैप से लिया गया है, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। यहाँ देखिए इंदिरा गांधी नहर किस राज्य का महत्वाकांक्षी परियोजना है? तो वैसे ये राजस्थान का है। अब इसके बारे में अगर आप समझना चाहते हैं, चाहते हैं तो समझिए। देखिए खूब अच्छा तरीका से ये इंडिया था, आराम से इधर से नदी गई या इधर निकल जा रही थी और राजस्थान को पानी नहीं मिल रहा था, तो इधर से एक बांध काट करके सोचा गया कि राजस्थान को हम पानी दे दें ताकि राजस्थान सूखा वाला इलाका है, इसमें पानी की कमी है। तो वही एक नहर बनाया गया, इंदिरा गांधी नहर, जो आएगा राजस्थान में पानी देगा। तो दो नदियों के संगम पर यह बना है। कितने नदी है? दो नदी है। यहाँ देखिए यहाँ ध्यान से अगर देखिएगा तो यहाँ पे इधर से एक आई है यहाँ पे नदी जिसका नाम क्या है, सतलुज है। क्या है, सतलज है। और इधर से आएगी ब्यास, यहाँ पे मिल गई है तो मिलेगी तो जाहिर सी बात है बहुत सारा पानी आएगा, और पानी आएगा तो इसको निकलना चाहिए था कहाँ पे, इधर से सीधा, लेकिन यहाँ पे पानी को रोक दिया गया और यहाँ पे एक बांध बना दिया गया, ठीक है, इधर भी एक बांध, और ये वाला जो बांध बनाया गया यहाँ देखिए, यहाँ पे जो बांध बना इधर से ये कहाँ चला जाएगा, ये राजस्थान में इधर चला जाएगा, ठीक है। ये बांध आपको पता नहीं दिख रहा है कि नहीं, यहाँ पे लिख दिए हैं। इस बांध का नाम है हरिके बैराज, हरिके बैराज याद रखिएगा, हरिके बैराज नाम है। कौन सा, इंदिरा गांधी पर बांध बनाया गया था, इंदिरा गांधी नहर पर। यहाँ पूरा का पूरा इसका डेटा लिख दिए हैं, इसकी स्थापना वगैरह पूरा का पूरा लिख दिए हैं। यहाँ देखिए भारत का सबसे बड़ा नहर माना जाएगा इंदिरा गांधी नहर को, जिसकी इतना छः सौ उनचास किलोमीटर है। ये राजस्थान का मरुगंगा कहते हैं, यानी राजस्थान में देखिएगा पानी की कमी हो जाती है तो वहाँ का जीवन दायिनी भी इसे कहते हैं, इसे जीवन रेखा भी कहते हैं राजस्थान का। भाई पानी आ गया ना, इसको किसने बनाया है, तो कंवर सेन ने बनवाया था, ठीक है। एक इंजीनियर थे, 1948 में ये इंजीनियर थे, बीकानेर राज्य में ये बीकानेर के इंजीनियर थे, ठीक है। राजस्थान के भागीरथी वगैरह पर ये बांध बनाया गया था, एक इंजीनियर थे। अगला थोड़ा सा यहाँ समझ लीजिए कि ये सतलज और ब्यास दोनों का संगम पर ये बैराज एक बांध बनाया गया था, उस बैराज का नाम है हरिके बांध या हरिके बैराज, जो कब बनाया गया था, तो यहाँ देखिए पंजाब वाले इलाके में उन्नीस सौ बावन में इसकी स्थापना हुई थी। अगला इसी में है कि एशिया का सबसे बड़ा मानव निर्मित परियोजना है, ठीक है, मानव द्वारा पहली बार इतना बड़ा नहर बनाया गया था, ठीक है। उस समय याद रखिएगा कि अट्ठारह उन्नीस सौ अंठावन में तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था इस नहर का, ठीक है। दो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को इसका नाम बदल करके इंदिरा गांधी नहर रख दिया गया था, ठीक है। हरिके बैराज से हनुमान नगर के मत मसीतावली तक, अब ये और डीपली हो जाएगा, इसको आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, बस याद रखिएगा हरिके बांध एक बनाया गया था इंदिरा गांधी नहर पर। चलिए, भारत की सबसे बड़ी नहर कौन है, तो ये हो जाएगा इंदिरा गांधी नहर। बताइए यहाँ पे कौन सा बांध बनाया गया है, तो हरिके बैराज। राजस्थान का मरुगंगा इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी नहर को कहते हैं, ठीक है। राजस्थान नहर यानी इंदिरा गांधी नहर किस नदी से जल को प्राप्त करता है, तो आपको पता होना चाहिए दो नदी, सतलुज और ब्यास, ठीक है, याद रखिएगा ये दोनों का संगम है। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम कहाँ से हुआ है, तो भाई ये वाला हो जाएगा हरिके बैराज से हुआ है, सिंपल। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी, ठीक है, यानी कि अपना जब संविधान पचास में लगा ना तो दो साल के बाद पहली बार वहाँ पे नहर बहुत बड़ा बना। अब बात करते हैं यहाँ थोड़ा सा सभी बांधों के बारे में। हीरा उड़, कौआ उड़, चिड़िया उड़ पढ़े हो तो हीरा उड़ याद है, हीराकुंड बांध उड़ीसा में है जो महानदी पर बनाया गया है, ठीक है। भाखड़ा नांगल बांध जो है, भाखड़ा नांगल सतलुज नदी पर है, कहाँ पे, जो हिमाचल प्रदेश में आता है।
ठीक है। अब यहाँ देखिए अगला है यहाँ सॉरी एक और चीज़ बता, कृत्रिम जलाशय है जो कि गोविंद बल्लभ पंत है जो पंजाब में, नागार्जुन परियोजना कृष्णा नदी, ये सब आप याद रखिएगा, आप इसको देख लीजिएगा। हाँ ये आपको बता दें क्योंकि पूछा गया ककरापारा कहाँ पे है, तो जितना पाड़ा गधा वगैरह जितना होगा ना सब गुजरात में होगा, ठीक है, याद रखिएगा। ताप्ती नदी पर ककरापाड़ा परियोजना बनाया गया है। आइए तो आपको बताएं थे सरदार सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश गुजरात वाला इलाका में। टिहरी बांध परियोजना जो है दो सौ साठ इकसठ मीटर ऊंचा है टिहरी बांध, ठीक है, जो भागीरथी पर है। इसका ट्रिक क्या याद होगा सुनिए, एक लड़की थी जो ऐसे पुल था, यहाँ नदी बेचारा बह रहा था, ऊपर चढ़ गई, ऊपर चढ़ के इधर बार बार भाग रही थी, भाग रही थी, तब तक इसमें इस नदी में क्या हो गई, गिर गई। तो यहाँ देखिए इसको कहते हैं, ये ट्रिक समझ में आया, यानी टी टाइप का था तो टिहरी बांध, टिहरी बांध कहाँ पे है, यहाँ भाग रही थी तो भागीरथी नदी पर है, ठीक है, ऊपर चढ़ के भाग रही थी। अगला देखिए सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है, तो सरदार नर्मदा, सरदार लोग मर्द की तरह दिखते हैं। देखिए तो कितना खूबसूरत यहाँ लग रहा है। कभी कभी पानी पर क्या देखिए व्हाइट चीज़ पर हर चीज़ खुलता है, अलग अलग यहाँ लाइट लगाए गए, मत समझिए कि सर इतना कलर का पानी है, नहीं, पानी पर लाइट लगाया जा सकता है, ठीक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात करें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1961 में इस परियोजना का आधारशिला रखा था। हालांकि इस परियोजना का निर्माण उन्नीस सौ सतासी में ही शुरू हो गया, रखा गया इतना में स्टार्टिंग हुआ और सतासी में ये शुरू हो गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हो जाएगा 1985 में नर्मदा नदी पर एक विशाल बांध बना करके पहली बार बांध बनाया गया था, और इस इस बांध का खिलाफ की थी कौन, खिलाफ गई थी मेधा पाटकर। आपको बताए भी थे पिछले वाले जितना भी क्वेश्चन अगर देख रहे हो तो ये आप बता सकते हो। चलो यहाँ देखो अगला क्वेश्चन, नोट्स में आप इसको पढ़ लीजिएगा। बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है, तो पहली बार यहाँ से सोन नदी गई थी। क्यों? क्योंकि बिहार में देखो इस तरह ऐसा बिहार है कि बीच से गंगा नदी जाती है, इधर से बहुत सारा पर्वत है। आप पहले वीडियो कल वाला देखें, अगर आज वाला जो वीडियो अपलोड हुआ है चार घंटा का उसमें देखिएगा तो यहाँ पे खूब अच्छा थ्री डी में दिखाए हैं हम। यहाँ पे एक ऐसे पहाड़ है, पर्वत है, और यहाँ से नदी इधर आती है, और यहाँ पे नदी आएगी और आएगी तो इधर बाढ़ आ जाएगा और इधर पानी पहुँचता ही नहीं था क्योंकि इधर वाला ऊंचा इलाका है, तो इधर सिंचाई नहीं हो पाता तो सुखाड़ हो जाता था। इसके लिए सोचा क्या गया कि इधर से हम लोग एक नदी जो जा रही है इसी में से हम लोग बांध वगैरह बना करके और इधर सिंचाई करेंगे। तो वही पहली बार सोन नदी पर बांध बनाया गया था, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो आपका कौन सा आंसर इसका सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सोन, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार का कुछ परियोजना के बारे में जान लें। सोन नदी परियोजना की शुरुआत 1874, ये तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो कमेंट कीजिए सोन चौहत्तर, सोन चौहत्तर में किया गया था। और जैसे ही मान लो नदी जा रही है, यहाँ बांध तुम बनाओगे तो यहाँ पनिया जाकर रुकेगा तो पानी यहाँ जगह चौड़ा हो जाएगा कि नहीं, तो एक जलाशय यानी कि पोखरा टाइप का बन गया। इस जलाशय को बोलते हैं इंद्रपुरी जलाशय, लेकिन और वो पीछे बना था इंद्रपुरी जलाशय, ठीक है, और ये पीछे बनेगा, लेकिन मान लो यहीं पे इंद्रपुरी जलाशय है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे वाण सागर जलाशय और बहुत सारा जलाशय है। कोसी नदी पर जब बांध बनाया गया था, ये मान लो कि ऐसे बिहार है ना ऐसे, तो इधर से कोसी नदी आ रही थी, तो कोसी नदी पर बांध क्यों बनाया गया था? क्योंकि बार बार ये बांध टूट जा रहा था, तो मजबूत बांध बनाया गया बाढ़, बाढ़ को नियंत्रण करने के लिए, बाढ़ को, बाढ़ से बचाने के लिए कोसी नदी पर बांध बनाया गया। ये नेपाल में बनाया गया था हनुमान नगर जलाशय। बांध बनाने से यहाँ नदी की तरह हो जाएगा, तो इस जलाशय को हनुमान नगर, ठीक है, जलाशय कहते हैं। गंडक नदी की बात करें तो फिर से एक बिहार का मैप यहाँ देखो, और यहाँ पे ऐसे नदी बहती है गंडक, तो यहाँ पे बांध बना दिया गया था। ये जहाँ बांध बनाया गया उस जगह का नाम है भैंसा लोटन जगह, ठीक है, तो इस जलाशय को कहते हैं वाल्मीकि नगर जलाशय। आज के जो वीडियो में अपलोड हुआ है उसमें तो पूरा का पूरा आपको समझ में आ जाएगा। चार घंटा लगातार पूरा किताब कंप्लीट है, बहुत मेहनत के बाद बना है। इंद्रपुरी जलाशय किस राज्य में है? तो अभी बिहार में है इंद्रपुरी जलाशय, ठीक है। लेकिन इंद्रावती पूछ दे तो इंद्रावती मत कहिएगा बिहार में, ये उड़ीसा वगैरह वाला इलाका में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए, किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण है? तो ये कोसी नदी बनाया गया था, ठीक है, बिहार के शोक, ताकि बाढ़ को नियंत्रण किया जा सके। वहाँ पे हनुमान नगर जलाशय भी बन गया था। दामोदर घाटी परियोजना का लाभ किन राज्यों को मिलता है? तो दामोदर आपको पता होना चाहिए कि वो क्या बोलते हैं, बंगाल का शोक है। तो मान लीजिए बंगाल इधर है तो इधर जितना भी राज्य आएगा सब भाई इसका फायदा उठाएगा। तो झारखंड और पश्चिम बंगाल ये दोनों इलाका में इसका पानी दामोदर का फायदा होता है। सतलज नदी पर कौन सा कृत्रिम जलाशय है? तो सतलुज याद रखिएगा, तो गोविंद सागर जलाशय सतलज नदी पर है। अगला यहाँ देखिए, अगला हो जाएगा जल के अति दोहन से। मान लीजिए कि बिहार में बहुत ज़्यादा कभी-कभी जल का इस्तेमाल किया जाने लगता है, तो पता है ज़्यादा जल किसी चीज़ में डाल दोगे ना तो उसमें बिहार और पश्चिम बंगाल में आर्सेनिक की मात्रा बढ़ जाती है। ज़मीन में किसकी मात्रा? आर्सेनिक। और यही अगर बात करें हम किसका, ये महाराष्ट्र का, तो उसमें फ्लोराइड बढ़ जाता है। तो वैसे बिहार का बात किया तो बिहार का आर्सेनिक, ठीक है, और हम बात करें महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र और राजस्थान का, तो ये ज़्यादा जल वगैरह होगा तो किसकी मात्रा बढ़ जाता है, फ्लोराइड की मात्रा बढ़ जाता है, ठीक है। वैसे भी फ्लोराइड याद कैसे रखिएगा, देखिएगा महाराष्ट्र में बड़ी स्टैंडर्ड लोग होते हैं, कहेंगे फॉलो मी तो फ्लोराइड याद रखिएगा, ये सब वहीं पे बोला जाता है ज़्यादा। हम लोग के यहाँ क्या कहेगा, तनी पीछा करिए। यहाँ देखो राजस्थान और महाराष्ट्र में किन तत्वों में वृद्धि हो जाती है भाई? तो फ्लोराइड में वृद्धि हो जाती है अधिक दोहन, जल के दोहन से। प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब अपनाई गई थी? तो प्रथम राष्ट्रीय जल नीति ये अठारह सौ सतासी, उन्नीस सौ सतासी में अपनाई गई थी, याद रखिएगा, यहाँ पे लिख भी दिए सितंबर उन्नीस सौ सतासी। उसके बाद से इस नियम को संशोधन करके और 2002 में संशोधन हुआ और फिर 2012 में भी कुछ इसमें नियम में बदलाव किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करें। देश में सर्वाधिक वर्षा मौसी के यहाँ होता है मासीराम, ठीक है, सबसे ज़्यादा बारिश होता है। मौसीराम में तीन गो पहाड़ी है जिसका नाम है गारो, खासी, जयंतिया, ये याद रख सकते हैं नॉलेज के लिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। मौसीराम में भारत के साथ साथ दुनिया का सबसे ज़्यादा वर्षा की अगर बात करें तो ये मासीराम में ही होता है, हमेशा वर्षा होते रहता है। उधर मेघालय के साइड में देखोगे ना जितना भी, ठीक है, असम मेघालय सब बारिशें होते रहता है, इसलिए तो असम में देखना बांस का ज़्यादा पुल बनता है। राजस्थान में छत जल वर्षा संग्रह, राजस्थान में पता है पानी की कमी है तो जब भी गलती से भी पानी हो जाता है ना तो ऊपरवा छत पे यहाँ पानी गिरने वाला बनाया जाता है, तो इसको रोक करके अब पानी इसमें इकट्ठा किया जाता है, ठीक है। और फिर जब पानी की ज़रूरत पड़ता है तो पाइप द्वारा उस खेत में डाल दिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसे जाएगा पाइप, इस पाइप के जरिए नीचे ज़मीन में गड्ढा खोद दिया जाता है। इस गड्ढा को टांका बोलते हैं, ढाका नहीं टांका या टंकी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए इंद्रपुरी जलाशय का अन्य नाम कदवन जलाशय है। क्या है? कदवन जलाशय, जो कि बिहार में है, याद रखिएगा। अब ये जलाशय बना कब था? तो बात करें अगर बिहार की, तो बिहार का ऐसे जब बात खुला है तो पूरा बताएं आपको। इधर से जब ये गया था तो पहली बार यहाँ पे जलाशय बन गया, डेहरी स्थान है, पहला बार डेहरी, उसके ठीक 10 किलोमीटर पहले एक और बांध बनाया गया। फिर यहाँ बांध बनेगा तो यहाँ पानी इकट्ठा हुआ। तो ये बांध बना है कब? 1960 में बनना शुरू हुआ, 8 साल में ये बांध बन करके तैयार हुआ। डेहरी से 10 किलोमीटर दक्षिण था ये, ठीक है, डेहरी लिखे है ना, 10 किलोमीटर यहाँ पे बांध बना। ये बांध भी बहुत बड़ा बन गया गलती से, विश्व का चौथा सबसे बड़ा बांध था जिसकी लंबाई 1407 मीटर है, ठीक है। ये ट्रिक कैसे याद रखिएगा, 7 दूना कितना होता है, 14 होता है, 1407 किलोमीटर है, याद देखिए। और इससे बिजली बनता है कितना, 450 मेगावाट बिजली बनता है, ठीक है। बांध बनेगा तो बिजली तो बनेगा ही। और वैसे भी आपको प्रैक्टिकली तरीका से हम दिखा चुके हैं वीडियो में आज का। बाढ़ नियंत्रण के उद्देश्य से बिहार के किस नदी, सॉरी, बाढ़ नियंत्रण के उद्देश्य से बिहार के किस नदी पर बांध बनाया गया था? कोसी नदी पर बनाया गया था। उतना घेर बांध के पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब देखिए, ये कोसी नदी पर बांध बनाने का प्लानिंग अठारह सौ छियानवे से ही शुरू हो गया था कि भाई बन जाता ना तो बिहार में थोड़ा सा बाढ़ कम आता। और इसका निर्माण शुरू हुआ है 1955 में। बाप रे बाप, लगभग लगभग मान लो कि उनसठ साल बाद काम शुरू हुआ है। और तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में ये बांध बन करके तैयार हो गया कोसी नदी पर, ठीक है। अब आते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में 2001 में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है, तो ये हो जाएगा उन्नीस पॉइंट दो सात प्रतिशत। ठीक है, यहाँ पूरा का पूरा आपको डेटा हम लिख दिए हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा। वन स्थिति रिपोर्ट, भारत में जो वन, आपको वन कितना है कितना नहीं है ये कौन बता, कितना प्रतिशत वन का विस्तार हुआ है, तो ये बीस पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत। अब डाउट आपको एक आएगा कि सर ये दोनों क्वेश्चन में परसेंटेज पूछा है, तो 2001 के हिसाब से पूछेगा तो आप याद रखिएगा उन्नीस परसेंट, ठीक है, उन्नीस बीस, देखिए अपने यहाँ वन ना ज़्यादा नहीं है, उन्नीस बीस के लपेट में ही है, तो बीस पॉइंट दो सात। अगर बात करें कि अगर पूछ देगा वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार तो ये हो जाएगा बीस पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत। इंद्रपुरी जलाशय किस नदी पर है, तो सोन नदी पर है, ये तो आप जानते ही हैं, यहाँ पे लिख दिए हैं कितना मेगावाट बनाती है ये सब। अगला क्वेश्चन है कि वाल्मीकि नगर जलाशय किस राज्य में स्थित है, तो ये वाल्मीकि नगर बिहार में है। बिहार में ऐसे जब बिहार का मैप आप बनाइएगा ना तो यहाँ पे भैंसा लोटन जगह पर वाल्मीकि नगर जलाशय है, ठीक है, वाल्मीकि नगर जलाशय आपका चंपारण में पड़ता है। यहाँ पूरा डेटा लिख दिए हैं। एक और चीज़, जो वाल्मीकि नगर जलाशय इसे भैंसा लोटन स्थान पे है। गंडक नदी पर जो बांध बनाया गया था, ठीक है, मान लीजिए कि ऐसे अपना बिहार है ना ऐसे, तो इधर जो बांध बनाया गया था इस बांध की लंबाई थी सात सौ तिरालीस मीटर। याद कैसे कीजिएगा, तीन और चार जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा सात, ठीक है, ये याद रखेंगे आप। सोन नदी पर सर्वप्रथम बांध होगा, बंद हो गया, कब बनाया गया था, तो यही आपको बताए थे ना, उन्नीस सौ चौहत्तर में बनाया गया था सोन नदी पर पहली बार बांध। यहाँ लिख दिए हैं कि डेहरी पर बनाया, डेहरी स्थान पर, डेहरी के ठीक दस किलोमीटर पहले, डेहरी यहाँ पे गया ना ऐसे, तो डेहरी के ठीक दस किलोमीटर पहले एक और बांध बनाया गया था, जिस बांध को किस नाम से जाना जाता है, कमेंट कीजिए आप, ठीक है। यहाँ देखिए जो डेहरी पर बांध बनाया गया था उससे मान लीजिए कि ऐसे हो गया, ये इधर से गया तो इधर भी नहर निकाला गया, इधर भी नहर निकाला गया, तो इससे छः पॉइंट छः मेगावाट बिजली बना। ये ट्रिक से बताए हैं, अभी भले इसमें नहीं बता पा रहे हैं, थोड़ा सा इसमें दिक्कत होता है फ़ोन वगैरह में, ठीक है। और तीन पॉइंट तीन मेगावाट इस इलाका में बिजली उत्पादन होता है। अब देखिए पूर्वी सोन नहर, अब बात करें फिर से एक बार बिहार बनाते हैं, बहुत सारा बिहार बनाना पड़ता है, तो पूरब वाला इलाके में 130 किलोमीटर ये पूरा का पूरा इलाका में सिंचाई कर पाता है। यहाँ पे उसके पीछे है इंद्रपुरी बैराज जो कि 1960 में बनना शुरू हुआ था और उन्नीस सौ अड़सठ में बन करके तैयार हुआ। इंद्रपुरी जलाशय का निर्माण कब हुआ था, तो आप टिक मारिएगा कब, उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए। अगला क्वेश्चन है कि वाल्मीकि नगर जलाशय किस नदी पर है, तो गंडक नदी पर है। किस नदी पर है, गंडक नदी पर है। यहाँ देखिए पूर्वोत्तर राज्यों में एक खासी आदिवासी जिलों में देश के कुछ क्षेत्रों में कितना प्रतिशत वन है? तो ये हो जाएगा आपका साठ पॉइंट एक एक। आदिवासी वाला इलाका में ज़्यादा वन होता ही है, तो लगभग साठ पॉइंट एक एक प्रतिशत वन है, यहाँ पे लिख दिए आपको। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में वन का सबसे ज़्यादा विस्तार है? तो मध्य प्रदेश, यानी बीचवा में जो है ना वन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं वन के बारे में। वन पता है हमको बचाना चाहिए हम लोगों को। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ अस्सी तक लगभग कितना किलोमीटर वन क्षेत्र भूमि में परिवर्तन हो गया था, माने कृषि योग्य भूमि में, तो छब्बीस हज़ार दो सौ लगभग किलोमीटर इलाका में, ठीक है, वन क्या हो गया था, पूरा का पूरा वन काट करके खेत बना दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन जूम करते हैं। दक्षिण भारत में किस पेड़ के एकल रोपण, देखिए होता क्या है कि जमीन की उपज शक्ति खत्म हो जाती है जब एक ही टाइप का पेड़ या एक ही टाइप का फसल लगाओगे तो, ठीक है, मन उब नहीं जाएगा जमीन का, एक ही टाइप का रोज रोज एक ही को चीज़ खाओगे तो मन उब जाता है, ठीक है, तो बाद में नहीं खा पाओगे। तो एक ही टाइप का दक्षिण भारत में पेड़ लगाया जाता है, वो है सगवान का पेड़। कौन सा? सगवान का पेड़, यहाँ पे आपको लिख दिए हैं। उसके बाद से बात करें तो हिमालय में चीड़ पाइन का रोपण होता है, याद रखिएगा, हिमालय योग का रोपण होता है। रोडोडेनोन वन का नुकसान किया गया था। टेक्सोल का उपयोग कैंसर में होता है, किसमें होता है? टेक्सोल। टेक्सोल निकाल करके और उसमें से कैंसर का इलाज होता है। टेक्सोल एक रसायन है। अब अगर टेक्सोल से, टेक्सोल से कैंसर का इलाज होता है तो दो तीन गो और इलाज देख लेते हैं। मॉर्फिन की बात करें तो मॉर्फिन दर्द में काम आता है, किसमें? दर्द का दवा बनाया जाता है, ठीक है। टेक्सोल से कैंसर का इलाज होता है। और पप्पा वहर सोनीफेरम, ये जो दवा है यही सब दर्द का दवा है। अब दर्द होता है तो पप्पा को ही न चिल्लाओगे। यहाँ देख सिनकोना की छाल से, यहाँ देख क्यूनाइन वगैरह से मलेरिया का दवा बनता है। सिनकोना के छाल से याद रखिए मलेरिया का दवा। पप्पा वहर सोनीफेरम से प्राप्त किया जाता है दर्द का दवा। जब भी दर्द होगा तो पप्पा को बुलाना, ठीक है। यहाँ देखिए, और ये सब आयुर्वेद के जनक चरक है। और चरक कहाँ के थे? भारत के थे, ये भी आप याद रखिएगा। चरक भारत के थे, जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटी ज़्यादा जानते थे। यही है बाबू टेक्सोल, इसी का छाल वगैरह निकाल करके इसका हर चीज़ से दवा बनाया जाता है। इसे हिमालयी यो, यही है हिमालयी यो एक पौधा, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा सा पश्चिम बंगाल में बुक्का टाइगर रिजर्व को डैश से खतरा है, किससे? डोलोमाइट से खतरा है, याद रखिएगा। बुक्का टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में है, जिसको डोलोमाइट से खतरा है। अमृता देवी बिश्नोई जोधपुर जिला के थी, ये तो ऊपर ही बता चुके हैं, यहाँ भी लिख दिए हैं। इन्होंने खेजड़ी वृक्ष के संरक्षण किया 1931 में, याद रखिएगा ये भी। वन अनुसंधान केंद्र हमेशा ज़्यादा वन देखना उत्तराखंड वगैरह इलाका में पाया जाता है, यहाँ पे पूरा का पूरा लिख दिए हैं। रेड डेटा बुक, देखो संकटापन्न पौधा, अगर पौधा खतरा में है तो रेड डेटा बुक वगैरह ये सब बनाने का कार्य सर्वप्रथम 1970 में किया गया था। बॉटनिक सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना, याद रखिएगा, botanic survey of India. One अनुसंधान केंद्र कहाँ है? देहरादून में है। वन सबसे ज़्यादा देहरादून। अब देहरादून कहाँ है? उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, ठीक है। ये आपको पूरा का पूरा बता दिए हम। अगला बात करें, कुशेश्वर स्थान कहाँ है? तो दरभंगा में, बिहार के दरभंगा में कुशेश्वर स्थान है, ठीक है। कांवर झील बेगूसराय, रट लीजिए, का इसे गोखुर झील भी कहते हैं। गोखुर झील क्यों? क्योंकि गाय के खुर जैसा ऐसा होता है गोखुर झील, ठीक है, तो इसीलिए इसे कांवर झील, बेगू सॉरी ये कांवर झील को क्या बोलते हैं? कांवर लिखा गया, इसे गोखुर झील भी कहते हैं। कुशेश्वर स्थान दरभंगा में होता है, ठीक है। घड़ियाल प्रजनन केंद्र मध्य प्रदेश में किस स्थान पर है? तो मुरैना में, मुरैना नहीं होगा, मुरैना होगा। मध्य प्रदेश के मुरैना में घड़ियाल प्रजनन केंद्र है। लेकिन इसमें ना दो क्वेश्चन पूछा है, घड़ियाल का प्रजनन केंद्र तो मुरैना में, लेकिन यहाँ देखिए बाघों का प्रजनन केंद्र उड़ीसा में, ठीक है। किस जगह में? नंदकानन, याद रखिए नंदकानन में है, ठीक है। अब देखिए नंदकानन किस राज्य में है? उड़ीसा में है। आपको याद रखना है, ऊपर अगर आप सही से समझेंगे तो हो जाएगा, याद हो जाएगा। उजले बाघों का प्रजनन केंद्र उड़ीसा में ही है, ठीक है, याद रखिएगा। बाघ को भी तो उड़ाना है ना। बाघ परियोजना की शुरुआत 1973 में बाघ परियोजना और हाथी परियोजना की शुरुआत किया गया हाथियों को बचाने के लिए उन्नीस सौ बानवे और बाघों को बचाने के लिए 1973, हाथी पर बाघ परियोजना 73। अगला क्वेश्चन देखिए, पेड़ एक विशेष असामयिक दयालु, ठीक है, यह बात पता है किसने कहा है? गौतम बुद्ध ने कहा था। किसने कहा था? गौतम बुद्ध। क्योंकि हम लोग इस पर अत्याचार कर रहे हैं ना, सबसे ज़्यादा ये जीवधारी है, अत्याचार भी कर रहे हैं। अब यहाँ बात करें कि उन चार सौ सतासी ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध ने पेड़ को एक विशेष असीमित दयालु और उदार जीवधारी कहा है। ये इसका मतलब हुआ कि गौतम बुद्ध बोले हैं कि पेड़ इतना तो दानी कोई है ही नहीं, देखना सबको ऑक्सीजन देता है, उसके बदले में कुछ खास वो नहीं लेता है। कब? चार सौ सतासी ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध ने कहा था। चरक कहाँ के थे? तो चरक एक आयुर्वेद के जानकार थे जो भारत के थे। कहाँ के थे? भारत के थे। अब आ जाओ सिनकोना, चिनकोना की छाल देखते हैं। यही है चिनकोना का पेड़, देखो तो खूब बढ़िया ऐसे होता है ये, ठीक है। तो पेड़, किस पेड़ की छाल से मलेरिया का दवा बनता है? तो सिनकोना या चिनकोना भी लिखता है, चिनकोना का छाल यही है, ठीक है। चिनकोना की छाल से मलेरिया का दवा, हिमालयी योज से कैंसर का दवा बनता है। कान्हा, ये तो ट्रिक याद होगा ना, कान्हा को पाना पूरा पेंच फंसाना, ये वीडियो में आप आज के वीडियो में देख सकते हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। कान्हा, पाना, ये सब मध्य प्रदेश में। पेरियार केरल में है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? केरल में है। आ जाओ रणथंबोर, रणथंबोर राजा लोगों का ऐसा इलाका होता है तो राजस्थान में है। कहाँ पे? रणथंबोर राजस्थान में है।
नंदा देवी, पूरा किताब का निचोड़ है बाबू, इसीलिए प्लीज इसको लाइक कीजिए, बहुत मेहनत लगा है बनाने में। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? तो उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में। गिर राष्ट्रीय उद्यान, अब एक और चीज, गिर ना बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है, देख रहे हो ये, ठीक है। तो गिर ये गुजरात में है, जितना भी गिरा हुआ होगा, काकरापारा, ये सब गुजरात में होता है, ठीक है। ये बब्बर शेर के लिए काफ़ी प्रसिद्ध होता है, लिख दिए एशियाई बब्बर शेर के लिए विश्व में प्रसिद्ध है। इंद्रावती जलाशय, ठीक है ना, इंद्रावती जलाशय किस राज्य में? सॉरी छत्तीसगढ़ में था, हम आपको स्टार्टिंग में बता दिए थे क्या, उड़ीसा में, ठीक है। इंद्रपुरी की बात करेगा तो बिहार, और इंद्रावती की बात करेगा तो छत्तीसगढ़, ठीक है। यहाँ लिख दिए इंद्रावती नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो ये हो जाएगा आपका छत्तीसगढ़ वगैरह इलाका के बीजापुर में। मैग्नीज, ये तो ट्रिक आपको बताए थे, मैग्नीज का सर्वाधिक भंडार, मान लीजिए मैग्नीज का आपको बताए थे एक ट्रिक, वैसे ये उड़ीसा में है। जब आप मैगी खा रहे होते हैं तो मैगी खा के क्या करते हैं, साइड करके उड़ते हैं, एक ट्रिक बताए थे, वीडियो में आप ज़रूर देखिएगा, उससे आपको कौन सा खनिज कहाँ होता है उसका पूरा ट्रिक आप बता सकते हैं, ठीक है। इसमें आप बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। अगला यहाँ पे देखिए, उड़ीसा में मैग्नीज और बॉक्साइड होता है, ठीक है, सबसे अधिक होता है। एक टन इस्पात बनाना हो तो दस किलो मैग्नीज चाहिए। ये पूछा गया क्वेश्चन है कि एक टन लोहा के चीज़ें बनाने में कितना, दस किलो मैग्नीज चाहिए। कर्नाटक में क्या होता है, लोहा और सोना होता है। आपको ट्रिक बताए थे, लो नाटक करके सो गया, ठीक है, मैगी को साइड करके उड़ जाओ, ठीक है। तो मैगी से मैग्नीज और साइड से बॉक्साइड, ये उड़ीसा में है, लो नाटक करके सो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि फाइट हुआ था, तो फाइट हुआ था तो बोला कि चल फाइट कर, नाटक करके सो गया, तो ग्रेफाइट कहाँ पे, चल अरुणाचल, ठीक है। ये आपको बताए थे, सबका ट्रिक आपको वीडियो में हम बता चुके हैं, एक बार देखिए पूरा Geography का झंझटे खत्म हो जाएगा, ठीक है, चार घंटा वाला। झारखंड में यूरेनियम और तांबा होता है, यहाँ सिंहभूमि इलाका में होता है। कोयला झरिया में प्रसिद्ध है, और यहाँ गोंडवाना संरचना और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में बिहार और झारखंड में अबरख होता है। लेकिन अभी बिहार झारखंड में ज़्यादा अबरख नहीं है, अभी सबसे ज़्यादा अबरख है आ, क्या बोलते हैं, आंध्र प्रदेश में, लेकिन आपकी किताब में अभी दिया है तो यही मानते हैं। भारत में अगला क्वेश्चन थोड़ा अच्छा से देखते हैं, चलिए। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक कोयला का भंडार है? तो सबसे ज़्यादा कोयला झारखंड में है, झारखंड का झरिया वगैरह इलाका। भारत में यूरेनियम, यूरेनियम झारखंड में है, लेकिन अभी के हिसाब से यूरेनियम झारखंड में नहीं है, यूरेनियम भी आंध्र प्रदेश में हो गया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो यही मारना पड़ेगा। चलिए अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा तांबा मध्य प्रदेश में, आप देखिएगा तांबा का तार, तारवा तांबा का बीच में तो ऊपर से कवर होता है, तो मध्य प्रदेश बीचे में ना है जी, तो ये आप याद रख सकते हैं। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है कि भारत में लगभग कितने प्रकार की खनिजें पाई जाती हैं? सौ से अधिक, तो सौ से अधिक ये भी हो जाएगा, डेढ़ सौ मार दीजिएगा, ठीक, ठीक है।
दो सौ भी नहीं मारिएगा, मतलब थोड़ा सा अधिक मारिएगा, वही है। निम्नलिखित में से कौन सा लौह युक्त खनिज है? मैग्नीज में लोहा पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे पूरा का पूरा इसका डेटा लिख दिए हैं कि क्या क्या होता है। लोहा को उद्योगों की जननी कहा जाता है। लोहा आया तभी ना फैक्ट्री वगैरह बना, उद्योग वगैरह फैक्ट्री वगैरह बना, तो लोहा को उद्योगों की जननी कहा जाता है। और लौह जिसमें लोहा नहीं होता है, तो सोना में लोहा नहीं होता है, चांदी में, सीसा में, बॉक्साइड में, टीन में, इसमें नहीं होता है, इसमें लोहा होता है, निकिल वगैरह में। चलिए, उद्योगों की जननी किसे कहा जाता है? लोहा को कहा जाता है, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए हैं आपको। सबसे ज़्यादा लोहा, तो लोह नाटक करके सो गया, बताए थे ना, लोहा और सोना कर्नाटक में होता है, एक चौदह। दूसरा राज्य है छत्तीसगढ़ में होता है बीस परसेंट, और पांचवा स्थान पर झारखंड है जो पंद्रह परसेंट लोहा होता है। भारतीय अबरक की बात करें तो यहाँ जो अबरक होता है तो उसका आयात देश कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। ये सब क्वेश्चन किताब का है बाबू, और ये पूछा गया क्वेश्चन है, यहाँ भले डेट नहीं लिखे हैं। सर्वाधिक लोहा का उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है? तो लोहा सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है, बॉक्साइड उड़ीसा में। लो मैगी को साइड करके उड़ गया तो उड़ गया से उड़ीसा, मैग्नीज और बॉक्साइड उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन है, बॉक्साइड एल्युमिनियम का अयस्क है, ये भी अब बता दिए कि एल्युमिनियम, अब अयस्क समझते हैं क्या होता है, ठीक है। जमीन के नीचे से अशुद्धि को निकाल लिया जाता है, उस कचड़ा को निकाल के शुद्ध किया जाता है। तो मान लो कि जो भी निकला वो मान लो कि बन गया अल्मुनिया, तो अल्मुनिया जब अल्मुनियम बन गया तो एल्युमिनियम का जो कचड़ा निकाला जाता है उस कचड़े को बॉक्साइड कहते हैं। ऐसी बॉक्साइड को शुद्ध करके क्या बनाते हैं? एल्युमिनियम, ठीक है, अयस्क कचड़ा को ही बोलेंगे। भारत में तांबे का कुल भंडार 125 करोड़ टन है, ठीक है। सबसे ज़्यादा तांबा मध्य प्रदेश में पाया जाता है। एक टन इस्पात बनाने में 10 किलो मैग्नीज चाहिए। अभी तो ऊपर बताए थे ना, ऊपर अच्छा से देखे होंगे ना। देखिए, अगर आप अपने पेरेंट्स के लिए और अपने गुरु जी के लिए नाम रोशन करने के लिए अगर मेहनत करेंगे, ठीक है, खुद के लिए मेहनत कीजिए ना, ठीक है, खुद के लिए मेहनत कीजिए ताकि आपको कोई दबाए नहीं, तो आपका रिजल्ट बहुत बेहतर होगा। उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो उड़ीसा मैग्नीज होता है। यहाँ देखिए, निम्नलिखित में एल्युमिनियम का यह बॉक्साइड है, अभी बताए थे ना बॉक्साइड कचड़ा वाला। अब बात करते हैं यहाँ पे अबरक। अबरक बात करें बिहार और झारखंड राज्य में अबरक कितना प्रतिशत होता है? अस्सी प्रतिशत अबरक होता है, ठीक है। यहाँ बात करके सबसे सर्वोच्च कोटि का कोयला कौन सा है? तो सबसे अच्छा कोयला, देखो कोयला चार प्रकार का होता है, जिसमें सबसे अच्छा एंथ्रासाइड होता है, लेकिन ये इंडिया में नहीं होता है। इंडिया में पाया जाता है बिटुमिनस, बिटुआ पाया जाता है। और सबसे घटिया कोयला होता है पीट। तब बताओ घटिया आदमी को पिटाते हैं कि नहीं? तो घटिया बड़ी धुआं देता है, एक नंबर हो जाएगा एंथ्रासाइड, लेकिन भारत में बिटुमिनस। तो आप क्वेश्चन पूछा है सबसे उच्चतम, तो अच्छा कोयला ये हो जाएगा एंथ्रासाइड। यहाँ लिख भी दिए हैं एंथ्रासाइड नब्बे प्रतिशत इसमें कार्बन होता है जो अधिक जलन उष्मा देता है। बिटुमिनस लगभग सत्तर से नब्बे परसेंट होता है, ये भी कोयला अच्छा है, भारत में पाया जाता है। लिग्नाइट तमिलनाडु में पाया जाता है। ये सब तो ना घटिया कोयला है, सब भूरा रंग का होता है, पीट भी बहुत घटिया किस्म का कोयला है, ये सब हम आपको बता दिए हैं।
सबसे घटिया किस्म का कोयला पीट होता है, ठीक है, अगर पीट नहीं हो तो लिग्नाइट मार दीजिएगा। अगला क्वेश्चन, भारत में पाया जाने वाला बिटुआ पाया जाता है, बिटुमिनस कोयला। गोंडवाना क्षेत्र कोयला क्षेत्र कितने नदी घाटियों में पाया जाता है? तो चार नदी घाटियों में लगभग पाया जाता है। इसका ट्रिक भी आपको बताए थे, वीडियो में बताए हैं, एक बार उसको ज़रूर देखिए बाबू, आपको अगर एग्जाम में बहुत अच्छा करना है तो। भारत में पहली बार तेल के कुएं कहाँ खोदे गए? देखो पहली बार अगर बात करें ऐसे यहाँ असम में तेल वगैरह का जितना बात करेगा पहली बार तो ये हो जाएगा असम। कभी असम देगा, असम का एक जगह है डिगबोई, ठीक है, डिगबोई, तो याद रखिएगा असम में ये खोजा गया था, ठीक है। यहाँ पे पूरा का पूरा लिख दिए कि सबसे पहले तेल खोदा गया था अठारह सौ छाछठ में, ठीक, कहाँ पे? असम के डिगबोई वगैरह इलाका में। जब तेल खोद दिया गया तो डायरेक्ट तेल तो नहीं निकलेगा, कचरा निकलेगा अशुद्धि, तो उसको शुद्ध करने के लिए फैक्ट्री भी बैठाया गया असम में ही। तो यहाँ देखो सबसे पहले तेल का कुआं खोदे गए, ठीक है, खोदते खोदते उन्नीस सौ नब्बे, अठारह सौ नब्बे में तेल मिल गया डिगबोई में। कहाँ पे? पूरे असम में खोदाई हुआ तो एगो डिगबोई जगह है वहाँ मिल गया। तो 1901 में भारत में पहली बार तेल शोधक का कारखाना बैठाया गया 1901 में, यानी कि ठीक 11 साल बाद, कि भाई अब तेल को तनी शुद्ध भी करना पड़ेगा ना, ठीक है, असम में ही के बाद, असम में ही, असम के डिगबोई में। फिर उसके बाद से उसी के देखा देखिए अलग अलग जगह बैठा। उन्नीस सौ चौवन में दूसरी मुंबई में दूसरा फैक्ट्री बैठा, ठीक है। उन्नीस सौ अंठावन और उनसठ में भी तेल खोज लिया गया, कहाँ पे? खंबात तेल में। अब खंबात की खाड़ी कहाँ है? तो ये वाला इलाका जो गुजरात वाला इलाका में है ना, यहीं पे खंबात की खाड़ी है। मुंबई, ये क्वेश्चन पूछा है कि मुंबई में तेल का पता लगाया गया जिसे मुंबई हाई क्षेत्र कहते हैं। तब से पूछेगा कि मुंबई हाई क्षेत्र किस लिए प्रसिद्ध है, तो तेल शोधक के लिए प्रसिद्ध है। 1975 में इसे यहाँ पे भी तेल मिल गया मुंबई वाला इलाका में, ठीक है। अब देखिए मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध आ गया ना बात, तो मुंबई हाई तेल कारखाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना, तो ये हो जाएगा डिगबोई, कहाँ पे है? असम में है। तेल वगैरह का बात करें तो ये हो जाएगा भारत में पहली बार तेल के कुएं असम में खोदे गए थे, ठीक है। भारत में तेल का पता कब चला? भारत मुंबई में, सॉरी मुंबई में 1975 में मुंबई हाई में लगा था। यहाँ पे यही मुंबई हाई है, आप देख सकते हैं मुंबई हाई प्रसिद्ध है तेल वगैरह के लिए। तेल शोधक कारखाना यहाँ पे निकाला गया था तेल के निर्यात के लिए, तेल शोधक कारखाना होगा, ठीक है। यहाँ देखिए अब ये थोड़ा सा जान लीजिएगा, तो यहाँ पे देखिए मुंबई ऐसे है ना, तो यहाँ पे एक सौ छिहत्तर किलोमीटर अंदर चले जाइएगा तो यहाँ पे तेल मिला मिला था, ठीक है। अब देखिए बाड़मेर बेसिन भी कहाँ है? मंगला क्षेत्र में, ये रट लीजिए। बाड़मेर बेसिन कहाँ है? मंगला क्षेत्र, बाड़मेर मंगला क्षेत्र, याद रखिएगा सितंबर 2009 में यहाँ पे उत्पादन हुआ था, ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए भारत का पहला तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थापित हुआ? असम में यार हुआ है, ये तो हो ही जाएगा। ओ नो, ये वाला ऐसे करने दो।
चलिए, 1901 में भारत में प्रथम तेल शोधक कारखाना असम के डिगबोई में हुआ था और उन्नीस सौ चौवन में ये मुंबई में फिर खुदाई हो गया था, मतलब स्थापित हो गया था। तो दो जगह, एक असम और एक मुंबई। तो बाबू ये तो लेसन बहुत ही अब पूरा संपूर्ण है, तो थोड़ा तो समय लगता ही होगा, थोड़ा सा जमाई मार लीजिए फिर से भी, लेकिन हार मत मानिए, एग्जाम करीब है, बस इस बार मेहनत करना है, उसके बाद से आपको जो करना, उसके बाद आपके गार्जियन भी नहीं पूछेंगे कि बाबू पढ़ाई कर रहे हो तो उठ जाओ, सो मत, जग जाओ, ठीक है, और उखाड़ फेंको, पूरा पेज फाड़ देना है, पेज फाड़ना नहीं है वैसे, अच्छा से लिखना है, ठीक है। <laughs> यहाँ देखिए, भारत में पहला जल विद्युत शक्ति कब स्थापित हुआ? अठारह सौ संतानवे में हुआ था। ये आपको पूरा का पूरा पीडीएफ हम दे देंगे, टेंशन नहीं लेना है। यहाँ देखिए, पहली बार जल शक्ति यानी जल द्वारा विद्युत बनाया गया था अठारह सौ संतानवे में दार्जिलिंग यानी पश्चिम बंगाल में, और दूसरी बार शिव समुद्रम में उन्नीस सौ दो में, इसके ठीक पाँच साल के बाद। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, तो अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में सीढ़ीनुमा खेती? उत्तराखंड में सीढ़ीनुमा खेती होता है, कृषि होता है। अब यह मेडा मेघा को पटा के नर्मदा, कोई मर्द व्यक्ति मेघा को पटाए थे, या देखिएगा यानी मेघा पाटकर किस आंदोलन से संबंधित है, तो यहाँ नर्मदा से हो जाएगा। सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन से। अब वर्षा का जल संदीप पंडित जी वर्षा का भविष्यवाणी कर रहे थे। शिव समुद्री जल परियोजना उन्नीस सौ दो ऊपर भी लिखे थे। यहाँ देखिए, भारत में पहली बार जल विद्युत दार्जिलिंग में, सबसे पहले दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल इलाका में पहली बार पानी से बिजली बनाया गया था, कब? अठारह सौ संतानवे में, ठीक है। यहाँ देखिए बाबू, भारत में सबसे पहले सबसे बड़ी परियोजना तो ये भाखड़ा नांगल परियोजना, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला है भाखड़ा नांगल परियोजना क्या है? भारत की सबसे बड़ी परियोजना, दो सौ पच्चीस मीटर ये लंबा बांध है, लेकिन गुरुत्वीय बांध है। टिहरी बांध भी बड़ा है, लेकिन ये भी बड़ा है। यहाँ लिख दिए हैं, दामोदर नदी को बंगाल का शोक नदी कहते हैं। ये झारखंड और बंगाल दोनों में शोक का काम करता है, यानी कि जाकर के बाढ़ लाता है। कोसी नदी को बिहार का शोक या बिहार का अभिशाप कहते हैं, इसीलिए कोसी नदी के पानी को रोकने के लिए बांध बनाया गया था, हम हनुमान नगर बांध। रिहंद परियोजना उत्तर प्रदेश में है, जो नौ सौ तिरालीस किलोमीटर लंबा बांध बनाया गया। तो बांध बनाया गया है तो गोविंद सागर बल्लभ पंत एक छोटा सा सागर बन गया है। हीराकुंड बांध महानदी, हीरा उड़ा उड़ीसा में है, हीराकुंड बांध उड़ीसा में है, महानदी पर बनाया गया है, जो विश्व का सबसे लंबा बांध है। विश्व का है, बाप रे बाप, भारत में विश्व का सबसे लंबा बांध, ठीक है। कोसी नदी पर बांध कहाँ बनाया गया है? तो कोसी नदी पर हनुमान नगर में बांध बनाया गया है। बिहार का अभिशाप किसे कहते हैं? कोसी नदी को कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रिहंद परियोजना उत्तर प्रदेश में है। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है? तो हीराकुंड परियोजना आपका महानदी, हीरा उड़ीसा में महानदी पर है, ठीक है। तो ये आपका डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पूरा का पूरा हम लिख दिए हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में मोनाजाइट पाया जाता है? तो केरल में मोना पाई जाती है। मोना कहाँ पाई जाती हैं? केरल में पाई जाती हैं। मोनाजाइट केरल में पाया जाता है। यूरेनियम झारखंड के जादूगोड़ा में पाया जाता है। यह हमें परमाणु ऊर्जा स्टेशन में बिजली पैदा करने के लिए यहाँ से कोयला लाया जाता है, ठीक है। इसका उपयोग किया जाने वाला परमाणु ईंधन होता है, ये हटाइए। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा बढ़िया से लाते हैं। किस राज्य में खनिज तेल का अधिक भंडार है? असम में सबसे ज़्यादा तेल वेल जितना होगा सब असम में है, ठीक है। शाम में इस समय तेल वेल लगा करके आराम से सो जाओ तो असम में। कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? माने जो खत्म हो जाए तो कोयला खत्म हो जाता है, नया नहीं हो पाता है, एक ही बार इस्तेमाल कर पाते हो, है ना। ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन हो जाएगा? ठीक है, तो देखो पारंपरिक माने जो बहुत परंपराओं से चले आ रहा है, ठीक है। और गैर पारंपरिक स्रोत हो जाएगा सौर ऊर्जा। जैसे मान लो कि जितना भी कोयला वगैरह है, ये मान लीजिए कि एगो शुरू हुआ है ना, हमेशा तो हम लोग कोयला का इस्तेमाल नहीं जानते थे, कभी ना कभी शुरू हुआ है, हमारे दादा परदादा खरदादा जितना थे वो शुरू किए हैं, इसीलिए वो पारंपरिक है। लेकिन सूरज के प्रकाश लेना दादा परदादा थोड़े शुरू किए हैं, तो शुरू से है जब से पृथ्वी है। अब इसमें डीपली जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखिए, गोंडवाना समूह के कोयला का निर्माण, गोंडवाना समूह क्षेत्र में कोयला का निर्माण 20 करोड़ साल पहले हुआ था। लेकिन अगर पूछ दें, अब कहिएगा सर गोंडवाना समूह क्या होता है, तो भारत के ऊपर वाले इलाका को गोंडवाना, इधर जो सातों बहन है ना, सात गो राज्य, इसे बोलते हैं टर्शियरी क्षेत्र, ठीक है। तो ये 20 करोड़ साल पुराना है, आई लगभग 5.5 करोड़ साल पुराना टर्शियरी क्षेत्र है। तो आपसे गोंडवाना पूछा है। भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना डिगबोई में। अब बिहार का बात करें तो बिहार में सबसे पहले तेल शोधक कारखाना बरौनी हो जाएगा, लेकिन ये भारत का बोला है तो असम का डिगबोई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ क्वेश्चन है कि प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है, तो पेट्रोलियम जब निकालोगे ना तो वहाँ पे प्राकृतिक गैस वगैरह मिलता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, पूरा बुक का है ना। दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना तुंगभद्रा है, ठीक है, सबसे बड़ी परियोजना। यहाँ लिख दिए हैं कि देखिए तो सबसे बड़ी परियोजना है कि नहीं, दक्षिण भारत, यहाँ तुंगभद्रा नदी दक्षिण भारत की सबसे बड़ी परियोजना है, ठीक है। उत्तर बिहार का अभिशाप किसे कहते हैं, कोसी नदी को कहते हैं, है ना। यहाँ पूरा आपको लिख दिए हैं कि कितना किलो, कितना मेगावाट बिजली वगैरह बनाती है हनुमान नगर, सब आपको लिख दिए हैं, ठीक है। रिहंद, अब बात करते हैं रिहंद के बारे में। तो रिहंद बांध भारत के किस राज्य में है, तो यूपी में है रिहंद, याद रखिएगा रिहंद बांध। यही रिहंद बांध के जलाशय को गोविंद बल्लभ पंत भी कहते हैं, गोविंद बल्लभ पंत सागर भी कहते हैं। यह भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम झील है, क्या ये झील है। और भारत का सबसे बड़ा नहर इंदिरा गांधी नहर, और झील हो जाएगा, ये हो जाएगा गोविंद बल्लभ पंत। भाखड़ा बांध बनाने के कारण हिमाचल प्रदेश, और नीचे है में इसका निर्माण होता गोविंद सागर बल्लभ पंत। एक मिनट, थोड़ा सा आपको एक चीज़ डाउट होगा, अगर हम आपको बात करेंगे कि गोविंद बल्लभ पंत सागर, तो ये उत्तर प्रदेश है, रिहंद नदी वाला है। लेकिन यही अगर गोविंद यहाँ पे देखो, गोविंद सागर झील की बात खाली कर दे तो ये आपका कौन हो जाएगा? भाखड़ा नंगल जो हिमाचल प्रदेश में है। तो याद रखिएगा खाली गोविंद सागर है तो हिमाचल, और बीचवा में बल्लभ पंत लगा दो तो उत्तर प्रदेश वाला हो जाएगा। ये थोड़ा सा डाउट कर क्लियर करना जरूरी था। अब बात करके एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह तारापुर है, याद रखिएगा। तारापुर कहाँ है? मुंबई में है। यहाँ पे कोयला द्वारा बिजली बनाया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे तो इसका तो ट्रिक फिर वीडियो में आपको देखने को मिलेगा जो आज का वीडियो अपलोड हुआ है। एशिया का सबसे बड़ा कौन हो जाएगा? तारापुर। उसके बाद से यूरेनियम के जगह थोरियम डाला जाता है, क्योंकि यूरेनियम अपने यहाँ नहीं मिलता है, थोरियम डाल करके विद्युत बनाया जाता है। राणा प्रताप, ये सब राजा का नाम है ना, तो राजस्थान में ये सब होता है। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में कि राणा प्रताप जो विद्युत गृह है जिससे बिजली बनता है, ये क्या अपना देश बना है? तो नहीं, अपना देश में बना है, लेकिन कनाडा इसका सहयोग किया है, राजा का सहयोग कनाडा किया है। कलपक्कम, ये देखो कलपक्कम कुडनकुलम में जितना होगा ना सब सब ये तमिलनाडु में पाया जाता है, यही स्वदेशी है। तो मस्ट भी भी आई है, पूछ देगा कि भाई स्वदेशी अपने देश के पैसा से कौन सा परमाणु विद्युत गृह बना है, तो कलपक्कम परमाणु विद्युत गृह बना है, ठीक है। कालपाक्कम। ककरापारा, पाड़ा पहाड़ी जितना गधा होगा सब ये गुजरात में होगा, उन्नीस सौ बानवे में ये बना था। कैगा कहाँ पे है? कैगा परमाणु विद्युत कैगा कर्नाटक में है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला अब यहाँ पे देखते हैं, भारत में कौन सा परमाणु ऊर्जा स्टेशन पूरी तरह स्वदेशी है? कलपक्कम है, कालपाक्कम लग रहा है ना भोजपुरी है, तो स्वदेशी है। नरौरा कहाँ है? नरौरा आपको ऑप्शन में देख लीजिए, यूपी में नरौरा है। और काकरापारा कहाँ है? तो पारा पारी सब गुजरात में है। ककरापारा परमाणु कहाँ है? गुजरात में हो जाएगा। अगला है यहाँ पे लंबा का पवन ऊर्जा गुजरात में ही है। देखो तो कितना लंबा है पवन ऊर्जा, पवन चक्की चल के बिजली उत्पन्न होता है। यहाँ पे गुजरात के कच्छ में लंबा का पवन ऊर्जा है। और एशिया का सबसे दूसरा हो जाएगा पवन ऊर्जा तमिलनाडु में, और एशिया का सबसे पहला लंबा का पवन ऊर्जा हो जाएगा। अब बात करते हैं कृषि संबंधित, तो कृषि वाला में इसमें ज़्यादा क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आय में कृषि का क्या योगदान, सॉरी यहाँ पे है क्वेश्चन कि भारतीय राष्ट्रीय आय में कृषि, राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान पूछ रहा है, चौबीस प्रतिशत है, ठीक है। अच्छा मान लो पूरे देश की कमाई हो रही है ना, तो सभी देशों से, सॉरी सभी क्षेत्रों से पैसा आ रहा है, फैक्ट्री वाला अलग सरकार को टैक्स दे रहा है सब लोग, तो खेती वाले दे रहे हैं चौबीस परसेंट टैक्स, ठीक है। जो वर्षा के सहायता से विकसित कृषि होता है उसे शुष्क कृषि कहते हैं। राष्ट्रीय आय चौबीस प्रतिशत। सहस्य गहनता, ठीक है, या देखिए एक कृषि वर्ष, अब सहस्य गहनता ना दो नंबर में पूछा है, तो सुनिएगा, एक साल में अगर मान लीजिए कि आप एक ही खेत में तीन गो फसल उपजा ले रहे हैं, दो तीन गो फसल, मान लीजिए तीन महीने के बाद काट ले रहे हैं, तीन महीने के बाद फिर काट ले रहे हैं, ऐसे करके तीन चार फसल उपजा लेना, सहस्त्र गहनता कहलाता है। इसका शुद्ध डेफिनेशन आपको इस नोट्स में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए दो बट्टा तीन भाग लोग खेती पर डिपेंड है। अगर पूरा के पूरा भारत को देख लें, अगर इसको तीन हिस्सा में हम बांट दें ऐसे, ठीक है, तो दो यानी तीन हिस्सा में दो हिस्सा लोग खेती पर डिपेंड है, याद रखिएगा। यहाँ देखिए तो वर्षा की सहायता से जो खेती होता है उसे शुष्क कृषि कहते हैं। भाई वर्षा हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो सूख गया। सहस्त्र गहनता आपको बता ही दिए हैं हम, ठीक है। पचहत्तर परसेंट से भी कम वर्षा किस क्षेत्र में, यहाँ पे शुष्क क्षेत्र वाला इलाका में होता है, आर्द्र वाला यहाँ पर शुष्क हो जाएगा। और पचहत्तर परसेंट से अधिक की बात करें तो आर्द्र हो जाएगा, ठीक है। मिट्टी के ऊपरी परत को ह्यूमस कहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ देख लीजिए कि मिट्टी के ऊपरी पर जो उपजाऊ होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे अभी बताए थे कि ह्यूमस कहा, सॉरी ये नहीं होगा, ह्यूमस कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है, तो सबसे उपजाऊ मिट्टी जलोढ़ है, सिंपल। ये पूरा डेटा यहाँ पे लिख दिए हैं। अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्था हैदराबाद में है अंतर्राष्ट्रीय, और केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान जोधपुर में है। झूम खेती, झूम खेती किसे कहते हैं, स्थानांतरित कृषि को, माने एक जगह आज यहाँ खेती करो कल यहाँ करो, तो इसी को कहते हैं झूम खेती। लेकिन अंडमान निकोबार और छत्तीसगढ़ में इसे द्वीपा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, द्वीपा, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप में द्वीपा कहा जाता है, ठीक, ये भी आप याद रखेंगे। अगला यहाँ पे है निम्नलिखित में से खरीफ फसल है, तो ये तो ट्रिक आपको याद है, खरीफ चावल हो जाएगा। ट्रिक आपको बाजार में वार हुआ, चा, क्या बोलते हैं, काका के पास गन था चला दिया, बाजार से बाजरा खरीफ फसल, ज्वार मक्का कपास, गन्ना से गन, चाला से चावल, ये सब आपको खरीफ फसल में आ जाएंगे। और यहाँ रबी फसल में सर के हुआ आरजू के प्यार में मशहूर हो गया, ये भी आपको बताए थे। सर से सरसों भी रबी, गेहूं भी रबी, आलू भी रबी, राई भी रबी, जौ भी रबी, चन्ना से सच्चा, च से चन्ना हो जाएगा, प्यार से प्याज भी रबी फसल, मसूर भी रबी फसल, तो ये हो जाएगा, आपको याद होना चाहिए। भारत में कितने प्रतिशत भाग पर पूरा मैदानी इलाका फैला है, तो पहले ही बताए थे आपको तिरालीस प्रतिशत, ये आपको बता चुके हैं। कितना प्रतिशत पहाड़ों से भरी भूमि का प्रति, सॉरी, भारत में पहाड़ों से भरी भूमि का प्रतिशत कितना है, तो पहाड़ है आपका तीस परसेंट, ठीक है, अब पठार है आपका सत्ताईस परसेंट, तो आपका ये सी वाला आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन रबी फसल है, तो गेहूं रबी फसल है। सर केहू आरजू के प्यार में, तो केहू से गेहूं हो जाएगा, सर से सरसों हो जाएगा। जूट के उत्पादन में सबसे आगे पश्चिम बंगाल है, और कपास में सबसे ज़्यादा आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, काका के पास। यहाँ पूरा का पूरा लिख दिए कि कौन सा राज्य में कौन सा, देखो चावल और जूट पश्चिम बंगाल में, ठीक है, गेहूं और गन्ना उत्तर प्रदेश में। यहाँ देखिए इसका ट्रिक हम बताए हैं वीडियो में, आपको पूरा का पूरा बता चुके हैं, उसको ध्यान से देखिएगा, इतना ही याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखिए मक्का, कॉफ़ी, रागी, कहवा बताए थे ना, काफ़ी गिरा हुआ इंसान है, इससे नाटक कर रहा है, तो ये ट्रिक वगैरह बताए थे आपको। सरसों राजस्थान में होता है, बाजरा और मूंग गुजरात में होता है, सोयाबीन मध्य प्रदेश में होता है, ये सब आप याद रखेंगे। चाय असम में होता है, ये आप याद रख सकते हैं।
अरहर को छोड़कर बाकी सभी दालें वायु से नाइट्रोजन लेकर के भूमि उर्वरक। देखिए हर चीज़ को और जमीन को उर्वरकता को बढ़ाने के लिए, उपजाने की शक्ति को बढ़ाने के लिए क्या चाहिए? नाइट्रोजन चाहिए। लेकिन अरहर का जो दाल होता है ना, अरहर का पेड़, उसके जड़ में ही नाइट्रेट वगैरह पाया जाता है, ठीक है, तो उसको वायुमंडल पर निर्भर नहीं होता। इसलिए अरहर की खेती हर तीन साल पर करोगे ना तो खेती बहुत अच्छा होगा। कॉफ़ी की बात करें तो कॉफ़ी दो प्रकार का होता है, जिसमें भारत में एक उत्तम किस्म का होता है अरेबिका। भारत के लोग सबसे ज़्यादा अरब का माने जाते हैं ना, तो अरेबिका एक कॉफ़ी है जो बहुत अच्छा कॉफ़ी है। ठीक है, गेहूं के उत्पादन में कौन सा राज्य आगे है? उत्तर प्रदेश। ऊपर वाले ट्रिक में देख सकते हैं, वीडियो में भी देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं शीतकाल की फसलें हैं। गेहूं देखना ठंडा के दिन में होता है ना, और गेहूं और गर्मी में चावल होता है, तो ग्रीष्म में चावल होता है। चावल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है? तो पश्चिम बंगाल में मच्छी भात खाता है सब, तो चावल पश्चिम बंगाल में ज़्यादा होता है। निम्नलिखित में से कौन शीतकालीन फसल है? तो सबसे ज़्यादा शीतकालीन ठंडा के दिनों में शीतलहरी होता है तो गेहूं है। चाय सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? चाय सबसे ज़्यादा असम में होता है। शाम को चाय पीते हो ना जी, शाम और सुबह, तो असम में चाय। महाराष्ट्र किन फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? कपास, बताए थे ना, काका के पास कपास। मूंगफली कहाँ होता है? गुजरात में होता है मूंगफली। सोयाबीन कहाँ होता है बता सकते हैं? मध्य प्रदेश में सोयाबीन सबसे ज़्यादा प्रोटीन मिलता है। भारत की कितनी प्रतिशत आबादी खेती पर डिपेंड है? तो दो तिहाई हिस्सा आपको बताए थे। अगला, इनमें से कौन कृषि को प्रभावित करने वाले कारक नहीं है? तो जनसंख्या से कोनो खास खेती पर असर नहीं पड़ता है, लेकिन तापमान अगर बढ़ जाए तब वो खेती में दिक्कत है, नमी की कमी हो जाए तब वो दिक्कत है, मिट्टी पर भी डिपेंड है। जनसंख्या बढ़ने से खेती में उसकी उर्वरता शक्ति कम नहीं होगी। हम लोग की जनसंख्या से ओकरे का कम होने वाला है। रबड़ कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, किस राज्य में होता है? तो भाई केरल में सबसे ज़्यादा रबड़ होता है। पूर्वोत्तर राज्यों में स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है? झूम खेती। स्थानांतरित एक जगह से दूसरा जगह झूम। अंडमान निकोबार में द्वीपा कहा जाता है। ठीक है, यहाँ देख लीजिएगा झूम खेती, वहाँ के फसलों को काट करके जला दिया जाता है, दो तीन साल तक छोड़ दिया जाता है। निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल नहीं है? तो ये भी खरीफ है, ठीक याद है, तो ये वाला हो जाएगा, ये नहीं है, ये रबी है ना, गेहूं रबी है। तेलहन उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है भाई, सबसे ज़्यादा भारत में ही तेल होता है। मूंगफली का सबसे अधिक उत्पादन वाला राज्य गुजरात है, सबसे ज़्यादा मूंगफली होता है। आप ऊपर अच्छा से देखिएगा तो समझ में आएगा। निम्नलिखित में से कौन दलहनी फसल वायुमंडल से नाइट्रोजन का निर्धारण नहीं करती है? तो देखिए ये अरहर जो है ना, रहर वायुमंडल से नहीं, उसके जड़े में मिल जाएगा सब अरहर। ठीक है, अगला है ग्रीष्मकालीन। ग्रीष्मकालीन माने होता है गर्मी के दिनों में क्या रोपा जाता है बताओ? धान होता है ना।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश और बिहार में रागी को क्या कहते हैं? मड़ुआ। मड़ुआ का रोटी खाए हो तो रागी माने मड़ुआ होता है। हम लोग रागी कह दोगे तो सब कहेगा ई का कह रहे हैं। देखिए यही कॉफ़ी है बाबू। तो अरेबिका और रोबास्ता किस फसल का उदाहरण है? तो ये ये दोनों कॉफ़ी है, जिसमें अरेबिका भारत में पाया जाता है, अरेबिका कॉफ़ी, ठीक है। यहाँ लिख दिए हैं, उत्तम किस्म का होता है। बिहार का कौन सा क्षेत्र तंबाकू के लिए प्रसिद्ध है? समस्तीपुर दियरा क्षेत्र है, तंबाकू होता है। हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा? तो गेहूं पर पड़ा। हरित क्रांति माने समझते हो ना, क्रांति का मतलब होता है कोई भी चीज़ ज़्यादा हो जाना। जैसे दूध ज़्यादा हो गया तो श्वेत क्रांति, हरियाली ज़्यादा हो गया, गेहूं खूब हरियाली छा गया तो हरित क्रांति, तो ज़्यादा गेहूं बढ़ गया। दाल किसका मुख्य स्रोत है? प्रोटीन देता है दाल। हम लोगों को प्रोटीन जिम करते हैं तो खाने की ज़रूरत नहीं है, दाल पूरा पियो ना, सब काफ़ी है। या फिर सोयाबीन खाओ, सोयाबीन का बीज। कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त मिट्टी, कपास सबसे ज़्यादा काली मिट्टी में पाया जाता है, काका के पास काली मिट्टी। रेशम के कीड़ा, रेशम कीड़ा पालन को क्या कहते हैं? देखो सेरीकल्चर बोला जाता है। रेशम, अगर रेशम का कीड़ा को पाला जाता है रेशम निकालने के लिए, उसे सेरीकल्चर कहा जाता है। और पूरा का पूरा यहाँ लिख दिए एपी कल्चर, पी मधुमक्खी पालन को एपी कल्चर कहा जाता है। फ्लोरिकल्चर फूल को कहा जाता है, ठीक है। हॉर्टिकल्चर सब्जी की खेती को कहा जाता है। पीसी मछली, मछली को पीस पीस काटते हैं ना, पीसी कल्चर। केंचुआ को वर्मी कल्चर कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ अंगूर की खेती को विटीकल्चर कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे। भारत की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार खेती है, सबसे ज़्यादा भारत खेती पर डिपेंड है, ठीक है। अब आते हैं निर्माण उद्योग में, थोड़ा सा टॉपिक इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात, देखो जो पहला वाला लेसन था ना उसमें बहुत ज़्यादा टॉपिक था, उसी में से एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चन आता है, इससे पाँच सात क्वेश्चन आ जाता है। निम्नलिखित में से, सॉरी, भारत में सबसे पहले, थोड़ा जूम करने दो इसको, आपको समझ में भी आएगा। भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी निम्नलिखित में से सबसे पहले भारत में टाटा कंपनी आई, T A T A Tata, Jamshedji Tata ने बनाया था 1907 में अपना लोहा वाला फैक्ट्री बनाए थे, ये याद रखिएगा, जमशेदजी टाटा जमशेदपुर में, झारखंड में अभी है, पहले बिहार में था। ये पूरा का पूरा कौन सा कंपनी कैसे बना, कब बना, इसका ट्रिक आज वाले वीडियो में पूरा बताएं। दो मिनट में इसका ट्रिक आप याद कर लेंगे। भिलाई कहाँ है, किसके माध्यम से बना, भिलाई छत्तीसगढ़ में है, कर्नाटक में विश्वेश्वरैया और विजय वाला है, ठीक है। बताया था ना विश्व विजय करना कोई नाटक की बात नहीं है, विश्व विजय इतना आसान है जी। विशाखापट्टनम में, विशाखापट्टनम में आंध्र प्रदेश वाला। बोकारो टाटा इस्पात कहाँ पे है, झारखंड में है। राउरकेला उड़ीसा में है। बिल्ली को केला खाना था ना जी, और राउरकेला जो है ना, एक चीज़ याद रखिएगा, ये जर्मनी सहयोग किया है, ये भी आपको बताए थे। बंगाल में सबसे ज़्यादा दुर्गा पूजा बंगाल में होता है, तो बंगाल दुर्गापुर इस्पात वगैरह कहाँ है, बंगाल में है। भारतीय लौह इस्पात बंगाल में है। इसका ट्रिक आपको हम बताएं हैं, उस वीडियो को देख लीजिएगा।
इसमें ऑब्जेक्टिव आप टिक करते रहिए। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग छोटे पैमाने का है? तो भाई खिलौना एक छोटा सा व्यापार है, है कि नहीं? चीनी उद्योग बहुत बड़ा उद्योग है, ठीक है। यहाँ पे लिख दिए हैं छोटा बड़े पैमाने का उद्योग, कपड़ा वगैरह बहुत बड़ा उद्योग होता है, बहुत बड़ा फैक्ट्री होता है। और यहाँ लिख दिए हैं छोटे पैमाने का उद्योग। और ये देखो सार्वजनिक उद्योग, जहाँ पे जा करके हम लोग किसी भी फैक्ट्री में नौकरी करते हैं, तो दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला, ये तीनों जो है ना, दुर्गा जी भिला गई केला खा करके, ठीक है, तो ये तीनों सार्वजनिक उद्योग है, ठीक है। फोर्ट ब्लेयर, फोर्ट ब्लेयर आपको पता है फोर्ट ब्लेयर है कहाँ? ये हो जाएगा आपका अंडमान निकोबार में। फोर्ट ब्लेयर में सूती वस्त्र की स्थापना अठारह सौ अठारह में हुई थी, एक बार देख लीजिएगा। ये लिख दिए हैं सर्वप्रथम सूती की मिलें मुंबई में बैठा था, कावास जी नाना जी डाबर के द्वारा बना था, ठीक है। और इसीलिए मुंबई को सूती वस्त्र की महानगरी कहा जाता है, सूती वस्त्र की महानगरी मुंबई। अरे वो महानगरी है ही यार, हीरो हीरोइन वहीं पे न रहते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन सार्वजनिक उद्योग है? तो ये अभी बताए थे भिलाई, भिलाई इस्पात हो जाएगा, ठीक है, दुर्गापुर हो जाएगा, ट्रिक आपको बताए थे। देश का पहला वस्त्र पार्क तमिलनाडु में है। अब कहिएगा सर ये वस्त्र पार्क क्या होता है? रेडीमेड कपड़ा समझते हैं, माने बिना सिलवाए हुए खड़े जीन्स खरीद लेते हो, तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा ये सब डायरेक्ट रेडीमेड कपड़ा मिलता है, यहाँ पे आपको हम बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक जूट, सबसे ज़्यादा जूट होता है पश्चिम बंगाल में, कपास होता है महाराष्ट्र में। यहाँ कितनी फैक्ट्री है तो देख लीजिए सतहत्तर जूट की फैक्ट्री है, ये सब बता चुके हैं। सूती वस्त्रों की महानगरी मुंबई को कहते हैं, किसे कहते हैं? मुंबई। ऊनी वस्त्र का सबसे बड़ा केंद्र मुंबई है, ऊनी वस्त्र भी मुंबई ही होगा। पश्मीना ऊन ये बकरी से निकलता है, ठीक है। ये कहाँ पे बकरी? तो ये ठंडा वाले इलाके में पाई जाती है, जैसे जम्मू कश्मीर में पश्मीना बकरी पाई जाती है। देख लीजिए गुर्जर जनजातियों द्वारा पाया जाता है ये पश्मीना, पाली जाती है। खरगोश के बाल को काट के ऊन बनाया जाता है जिसे अंगोरा ऊन कहते हैं। कौन सा ऊन कहते हैं? अंगोरा ऊन। यहाँ देखिए किस रसायन द्वारा कृत्रिम धागे बनाए जाते हैं? पेट्रो रसायन से धागा बनाया जाता है। अगला देखिए <clears throat> कृत्रिम धागे, पेट्रो रसायन, पॉलिस्टर वगैरह सब ये बनता है, लाइलन वगैरह। विश्व का सबसे बड़ा गन्ना क्षेत्र कौन है? तो ये देखिए भारत में सबसे ज़्यादा गन्ना क्षेत्र होता है। यहाँ अगला क्वेश्चन है कि सब चीनी का कच्चा माल गन्ना है, ठीक है। तो ये तो जानते ही हो कि गन्ना चीनी कहाँ से निकलता है? कच्चा चीनी गन्ना से निकलता है। 1903 उत्तर प्रदेश में चीनी, उन्नीस सौ तीन की बात करें तो उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है क्योंकि वहीं पे फैक्ट्री वगैरह का निर्माण हुआ था, ठीक है। अब बात करते हैं अंगोरा। अंगोरा ऊन किससे बनता है? तो घोड़ा, भेड़, बकरी, खरगोश, तो खरगोश के बालों से अंगोरा ऊन बनता है। अब टाटा आयरन स्टील की स्थापना 1907 में हुई थी और 1910 में hydro electric power, Tata hydro electric power की स्थापना हुई थी, ये भी आप याद रखेंगे। बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से बना है? रूस के, ठीक है। बिल्ली वाला ट्रिक याद है ना, बिल्ली वाला, बिल्ली रूस गई थी, ठीक है।
रूस के सहयोग से भिलाई और बोकारो बना है, बोकारो इस्पात। राउरकेला और दुर्गापुर जर्मनी के सहयोग से बना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि या दुर्गापुर इस्पात उद्योग किस राज्य में है? तो दुर्गा जी पश्चिम बंगाल में है ना, ठीक है, जो ब्रिटेन के सहयोग से बना है। क्यों? दुर्गा जी बंगाल में ब्रिटानिया बिस्किट खा रही थी, ऐसा कुछ ट्रिक है जो आप उसमें देख सकते हैं। भारत में सबसे पुरानी तांबे की खान किस राज्य में है? तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में सबसे पुराना तांबा का खान है, ठीक है, याद रखिएगा राजस्थान के खेतरी के झुंझुनू जिला में। भारत में पहला तांबा प्रगलन भारतीय तांबा निगम किस राज्य में है? तो ये आपका आंसर यहाँ पे नहीं लिखा है, लेकिन आपको बता दे रहे हैं, एक मिनट, थोड़ा सा राजस्थान में नहीं होगा। भारत में पहला तांबा प्रगलन केंद्र ये झारखंड में होगा। कहाँ पे होगा? झारखंड में होगा। उन्नीस सौ, यहाँ पे देखो तो क्या लिखा है, भारत का तांबा निगमन उन्नीस सौ बहत्तर में बदल करके हिंदुस्तान तांबा लिमिटेड कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन, भारत नाइट्रोजन युक्त उर्वरक उत्पादन में विश्व में कितने स्थान पर आता है? तो तीसरे स्थान पर नाइट्रोजन के उत्पादन में ये आता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि भारत का पहला उर्वरक केंद्र कहाँ है? तो ये उर्वरक संयंत्र तमिलनाडु में है। तो दूसरा कहाँ है? तो दूसरा भी वहीं पे उधर आजू बाजू में मिल जाएगा, तमिलनाडु चेन्नई वाला इलाका में, ये वाला पहला वाला ये हो जाएगा। भारत में सबसे पहले सीमेंट उद्योग 1904 में बना, उर्वरक संयंत्र 1906 में बना। उर्वरक माना है जमीन को उपजाने के लिए खाद बनाने वाला मशीन 1906 और सीमेंट बनाने वाला 1904, याद रखेंगे, ठीक है। और उर्वरक का विका, वास्तविक विकास उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ सिंदरी जगह पे, तो ये याद रखेंगे सिंदरी झारखंड में पड़ता है। सुनिए ना, ये क्वेश्चन पूछ भी दिया एग्जाम में, सिंदरी कहाँ पे, किस राज्य में? सिंदरी झारखंड में है, ठीक है। अब देखिए, अब थोड़ा सा यहाँ शरीर को सीधा करते हुए अगला क्वेश्चन को हम लोग टारगेट करते हैं कि भारत का पहला सीमेंट संयंत्र कब और कहाँ स्थापित हुआ? तो 1904 में। थोड़ा सा जमाई मार लीजिए फिर हो जाएगा। 1904 चेन्नई में कोयला, ठीक है। यहाँ पे देखिए, बड़े लाइन वाले विद्युत चालित रेलवे का निर्माण कहाँ हुआ था? तो पश्चिम बंगाल में सबसे पहले रेलवे का तीन गेज वाली रेलवे यहाँ पे बना था, ठीक है। यहाँ डीजल से चलने वाली इंजन का बनारसी में है। पश्चिम बंगाल में लोको पायलट वर्कशॉप है। बैंगन याद रखिए, Wagon and engineering company limited Patna के मोकामा में है। ये पूछा गया है, बिहार बोर्ड का एग्जाम हो तो बिहार वाले से पूछेगा। एशिया का सबसे पुराना वर्कशॉप मुंगेर में है, ये भी मुंगेर बिहार में ही है। बिहार के सारण में रेलवे का पहिया कारखाना है, ये तो तुम कई बार गए हो तो रेलवे का पहिया कारखाना सारण में छपरा वाले में देखे हो। नालंदा जिला में हरनौत में सवारी डिब्बा का कारखाना है, वहाँ सवारी डिब्बा बनता है, बिहार में ही है। तो बिहार तो डेवलप है, बहुत डेवलप है, लेकिन यहाँ के नेता लोग जो है ना वाट लगा दिए हैं।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा उद्योग पूरी तरह सरकार के नियंत्रण में है? तो वायु उद्योग है। कौन सा उद्योग है? वायु। ये पूरा सरकार का नियंत्रण में काम करता है, बाकी सब प्राइवेट हो सकता है। वायु उद्योग का पहला कारखाना बेंगलुरु में बना था। कब बना था? 1940 में बना था, याद कर लीजिए। ठीक है, ये पूरा का पूरा डेटा लिख दिए हैं। और एक यहाँ पे याद रखिएगा, सुनिए यहाँ से, हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के ना, नाम से स्थापित किया गया और इसे बाद में इसका नाम बदल दिया गया। देखिए अट्ठा उन्नीस सौ चौंसठ में हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन उद्योग की राजधानी किसे कहते हैं? इलेक्ट्रॉन नहीं, इलेक्ट्रॉनिक होगा। इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी बेंगलुरु को कहते हैं। वहाँ छोटा छोटा जितना इलेक्ट्रॉनिक सामान होता है ना, मोबाइल वगैरह, डब्बा, ये सब, ये सब वहीं पे बनता है, छोटा छोटा कीट। बेंगलुरु को सिलिकॉन नगरी भी कहते हैं, ये याद कर लीजिए, पूछा गया। किसे दम घोटू गैस कहते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड को दम घोटू गैस कहते हैं, ये गैस कहते हैं। कैसे? तो देखिए, किसी रूम में आप कभी भी कोई चीज़ जला करके मत छोड़िएगा, आधा अधूरा जो जल जाता है ना उससे कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ होता है, ये क्या करता है कि शरीर में पहुंचने वाले रक्त जो होता है, पूरे बॉडी में हमारे ऑक्सीजन को पहुंचाता है ना, हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन वहन को आने जाने को रोक देता है। ठीक है, अब बात करके मनुष्य एक दिन में तेईस हजार बार सांस लेता है। अगर लीटर की बात करें तो यहाँ देखिए पैंतीस, सोलह दूना बत्तीस होता है, लेकिन पैंतीस गैलन और सोलह किलोग्राम ऑक्सीजन प्रतिदिन हम लोग लेते हैं। ठीक है, इनमें से कौन औद्योगिक अवस्थिति का कारक नहीं है? जनसंख्या में कोई खास परिवर्तन नहीं होता है मशीन वशीन के को लेकर के। भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी निम्नलिखित में से कौन है? तो सबसे पहले भारत में हुआ था टाटा लोहा इस्पात कंपनी 1907। ठीक है, अगला है कि पहली आधुनिक सूती मिल मुंबई में स्थापित की गई क्योंकि मुंबई एक पतन है, यह कपास उत्पादन के निकट स्थित है, इसीलिए जहाँ कपास होगा वहीं ना कपड़ा उपड़ा वाला होगा, तो यही आंसर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन उद्योग कृषि पर आधारित है? तो देखिए तो सूती वस्त्र हो जाएगा आपका, एक मिनट नहीं है लिखा है, सॉरी, तो ये तो ये भी नहीं हो जाएगा, नहीं है तो सीमेंट बाबू खेती से थोड़ा आता है, पत्थर को पीस के बनाया जाता है सीमेंट। अब बात करते हैं हुगली की, तो हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है, कोलकाता और हावड़ा वाला इलाका में ये पड़ता है। भोपाल त्रासदी में कौन से गैस हुआ था? तो मिसाइल आइसोसाइनाइड हुआ था, जिसमें देखो कितने लोगों के कैसे कैसे होकर मृत्यु हुई थी, ब्लास्ट हुआ था। भोपाल त्रासदी 3 दिसंबर याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल त्रासदी हुआ था।
अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे पुरानी सड़क कौन सी है? तो ये हो जाएगा ग्रैंड ट्रंक रोड। देख लीजिए यहाँ अफगानिस्तान से चलते हुए और यहाँ से आते हुए कहाँ आ गया है, बंगाल में आकर के मिल गया है। तो भारत में अगर सिर्फ बात करें तो भारत में अमृतसर से लेकर के और यहाँ अमृतसर से कहाँ तक चले और सीधे यहाँ कोलकाता तक ये ग्रैंड ट्रंक रोड बनाया गया। बाद में इस सड़क को तोड़ दिया गया, बीच से दिल्ली से तोड़ दिया गया और इसको बोला गया एन एच वन और इसको बोला गया एन एच टू। तो यहाँ देखिए अमृतसर से दिल्ली तक एन एच वन और दिल्ली से कोलकाता तक एन एच टू, जिसको शेर शाह सूरी ने बनवाया था। पूरे भारत का सबसे पुराना सड़क माना जाता है इसे, इसे ग्रैंड ट्रंक रोड। इसका ट्रिक है कि ससुर की ट्रक अमृत पी के, कोलकाता से अमृत पी के नाच रही थी। तो इस ट्रिक आप वीडियो में देख सकते हैं। पीछे वाला जो आज वीडियो अपलोड हुआ है चार घंटा लगातार, प्लीज उसको ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। इसको बनाने में मतलब दिन रात एक हो गया है बाबू। यहाँ लिख दिए आपको पूरा का पूरा N H one N H two किसको किसको कहते हैं, ठीक है। अमृतसर से कारगिल होते हुए जो लेह जाएगी, जैसे मान लो कि ये वाला इंडिया का मैप हम बना दिए, यहाँ से अमृतसर से कारगिल होते हुए जो लेह लद्दाख में जाएगी उसको एन एच वन ए कहा जाता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई ये वाला हो जाएगा आपका तीन पॉइंट आठ आठ लाख वर्ग किलोमीटर ये वाला हो जाएगा। पक्की सड़क एक पॉइंट चार छः और कच्ची सड़क इतना, और दोनों मिला दोगे तो तीन पॉइंट आठ आठ आपका हो जाएगा, ठीक है। अगर बात करें कि पक्की सड़क का सबसे कम लंबाई कहाँ पे है पक्का सड़क, तो लक्षद्वीप है। अब पर्वतीय इलाका में नहीं हो पाता है। उत्तर भारत में सबसे ज़्यादा सड़क कहाँ पे है, तो ऊपर वाले भारत में पंजाब में बहुत घना है, घनत्व ज़्यादा है। अगर बात करें कि सड़कों का घनत्व पूरे भारत में सबसे ज़्यादा केरल में घना घना सड़क है। यहाँ देखिए नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है, चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। ये नागपुर सड़क योजना कब शुरू हुआ था, उन्नीस सौ तिरालीस में शुरू हुआ था। देश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल संख्या दो सौ अट्ठाईस है, अट्ठाईस, हाँ सॉरी अट्ठाईस है। अब देखो तो यहाँ सड़क के बारे में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात सबसे बड़ा है ये राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात, जो बनारसी से लेकर के कन्याकुमारी तक आया है। तो पता नहीं ये दिख रहा होगा कि नहीं, तो यहाँ उत्तर प्रदेश के बनारसी से लेकर के कन्याकुमारी तक पूरा का पूरा आया है, ठीक है। और सड़क की बात करें तो ये चार वो सड़क महानगर, चार महानगरों को जो सड़क जोड़ता है इसे स्वर्णिम चतुर्भुज कहते हैं, जिसकी लंबाई पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस है। ये बाबू पांच बार क्वेश्चन पूछा गया, इसको रट लीजिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपको पता चला कौन हो जाएगा इसका आंसर, आपका बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देख सकते हैं एन एच सेवन हो जाएगा। एन एच सेवन की लंबाई कितनी है, तो यहाँ देखिए दो में तीन से दो तीन छः और छः को पलट दीजिए तो हो जाएगा नौ, इतना किलोमीटर आपकी ये लंबाई हो जाएगी।
पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान महाराष्ट्र है। सबसे ज़्यादा भाई अब हीरो हीरोइन वहाँ रहेंगे तो भाई ढलाई वाला सड़क ज़्यादा वहीं पे ना रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में मेट्रो की सेवा है? तो दिल्ली से कोलकाता चलाया गया था, कोलकाता से दिल्ली, यही ना महानगर है। स्वर्णिम चतुर्भुज, खूब सुंदर चतुर्भुज बना है ना, जिसकी लंबाई कितनी है? पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर है। स्वर्णिम चतुर्भुज तेरह राज्यों से होकर गुजरता है। भारत उत्तर, अब गलियारा किसे कहते हैं? तो गलियारा का मतलब होता है भारत के मैप में इस कोना से लेकर के इस कोना तक ये सब गलियारा है। तो दो गलियारा है ना, तो यहाँ देखिए क्या बोला है, उत्तर से दक्षिण वाला गलियारा कहाँ है? तो ऊपर जम्मू कश्मीर श्रीनगर से लेकर के कन्याकुमारी तक ये वाला उत्तर वाला गलियारा हो जाएगा। उसका लंबाई जान लो तो ये हो जाएगा चार हज़ार सोलह, चार का पढ़ा पढ़ा चार चौका सोलह, और छत्तीस में चार जोड़ोगे तो कितना चालीस हो जाएगा, तो ये पूरा पश्चिम का गलियारा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि देश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल संख्या कितनी है? दो सौ अट्ठाईस है, ये तो बताए ही हैं। देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सेवन है। कौन है? एन एच सेवन, जिसकी लंबाई कितनी है? तो दो में तीन से गुणा करो तो छः, और ये हो जाए, इसको पलट दो तो नौ हो जाएगा। चलो अगला देखते हैं कि भारत का सर्वाधिक विदेशी व्यापार किस मार्ग द्वारा होता है? तो पता है हम लोग व्यापार करते हैं सबसे ज़्यादा समुद्र मार्ग द्वारा, खर्चा कम लगता है पानी जहाज पर सामान लाने ले जाने में, ठीक है। भारत में कुल कितने डाक क्षेत्र हैं? आठ डाक क्षेत्र हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में, भारत की पहली रेलवे, पहली बार जब ट्रेन चला था तो कितना किलोमीटर? चौंतीस किलोमीटर चला था, जिस ट्रेन का नाम था ब्लैक ब्यूटी, जो पहली बार अठारह सौ तिरपन में चला था, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन, मुंबई से थाने, रट लीजिए ये महाराष्ट्र में ही है, यहाँ पे मुंबई से थाने चौंतीस किलोमीटर उन्नीस सौ तिरपन में। अब रेलवे जोन यहाँ देख सकते हैं थोड़ा सा, अगर आपको दिख रहा होगा तो। रेलवे जोन किसे कहते हैं अगर ये जानना होगा तो सुनिए, मान लीजिए कि रेल में अगर कोई खराबी आ जाए तो कहीं कंप्लेन करने जाइएगा ना तो एक जगह ऑफिस रहेगा तो आप कंप्लेन नहीं कर पाएगा, इसीलिए अलग-अलग इलाका में अलग-अलग जोन बना दिया गया, इसी को रेलवे जोन कहते हैं। तो अगर पूछ दे, इसका ट्रिक आपको वीडियो में मिलेगा, यहाँ पे बताएंगे तो वीडियो ये सात आठ घंटा का हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए इतना लंबा वीडियो नहीं करना है, ठीक है। इसको एक बार समझ लीजिएगा, वीडियो चार घंटा लगातार वाला वीडियो देख लीजिए, ये आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा। इलाहाबाद में, इलाहाबाद किस रेलवे जोन में आता है? तो ऊपर देखो यहाँ पे इलाहाबाद यहाँ पे है ना, यहाँ देखिए ट्रिक में आपको आता है इलाहाबाद, तो ये उत्तर मध्य, ऊपर उत्तर होता है, अब मध्य में तो उत्तर मध्य देख लीजिए कहीं होगा तो उत्तर मध्य रेलवे में ये आता है, ठीक है। ऊपर देखो एक और चीज़ से याद कर सकते हो, इलाहाबाद यहाँ पे है ना, तो इलाहाबाद ऊपर भी बाद नीचे भी बाद, यहाँ पे देखो यहाँ भी पुर और यहाँ भी पुर, तो ये हो जाएगा जबलपुर हाजीपुर। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। रेलवे सीमा वगैरह पूरा याद, ये पूरा का पूरा लिख लिए कि सबसे बड़ा सुरंग वगैरह भी यहाँ पे है, ठीक है। छः पॉइंट पाँच किलोमीटर सबसे लंबी सुरंग बनाया गया है, रत्नागिरी के निकट है, ठीक है।
अगर बात करें कि देखो रेलवे में भी हॉस्पिटल की व्यवस्था होती है, तो 16 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को रेलवे का उद्घाटन किया गया, जिसे चलंत अस्पताल कहते हैं, ठीक है। ये रेलवे कैसा है, तो इसी में अस्पताल था जिसे जीवन रेखा कहते हैं। यहाँ देखो, भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ, तो 1911 में पहली बार शुरू क्या किया गया था, हवाई जहाज की शुरुआत किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। जो पहली बार 10 किलोमीटर उड़ाया गया था इलाहाबाद से नैनी, वो भी कहा तो डाक टिकट लेकर के, डाक वगैरह लेकर के पहुंचाया गया था, रिस्क लिया गया था, ठीक है। 1933 में इंडियन एयरलाइंस की स्थापना कर दी गई। 8 दिसंबर 2005 को इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम से जाना जाता है, ये रट लीजिए पूरा, ठीक है। इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम बदल दिया गया। भारत में हेलीकॉप्टर भी बनता है, तो हेलीकॉप्टर की शुरुआत कौन सी कंपनी की, तो पवन हंस हेलीकॉप्टर। देखिए तो ये हेलीकॉप्टर बनता है यहाँ पे, कितना सुंदर सुंदर सब हेलीकॉप्टर है यहाँ पे। एक मिनट आ जाओ इधर, देखिए यही है पवन हंस, ऊपरवा यहाँ लिखा होगा पवन हंस, सब जगह यहाँ पे पवन हंस लिखा होगा जहाँ हेलीकॉप्टर बनता है, ठीक है। देखिए बेचाता है यहाँ पे। चलिए अब बात करें कि वर्ष, किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन में बदल दिया गया था, तो 2005 अभी ऊपर पढ़े ही हो, ठीक है। अगला, एन्नौर पतन किस राज्य में है, तो तमिलनाडु में है। और ये भी ट्रिक में बताए हैं सभी बंदरगाहों के नाम याद करने का, ठीक है। देश में दूरदर्शन सेवा का आरंभ कब हुआ, तो उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। अब बाद में इसी का नाम बदल करके आकाशवाणी रख दिया गया था, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, यहाँ लिखे है ना, आपका हो जाएगा all India radio, sorry all India का नाम बदला गया था। आकाशवाणी कब रखा गया था, उन्नीस सौ सत्तावन में रख दिया गया था। अगर बात करें कि भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण किस वर्ष अस्तित्व में आया, तो उन्नीस सौ छियासी में जलमार्ग पहली बार माने जलमार्ग अस्तित्व में आया था। भारत में टेलीफोन की शुरुआत कब से हुई थी, तो उन्नीस अठारह सौ इक्यासी से टेलीफोन की शुरुआत हुई थी। आ जाओ यहाँ पे, दिल्ली से कोलकाता, बताए थे ना इंडिया का मैप में दिल्ली बीच से कोलकाता तक को एन एच टू बोला जाता है, क्या बोला जाता है, एन एच टू, और अमृतसर से दिल्ली तक को एन एच वन। भारत में भारतीय रेल रेल मार्ग कितने गेजों में या जोन में बांटा गया है, एक मिनट, कितने, हाँ, तीन गेज में बांटा गया है, ठीक है। जोन हो जाएगा सोलह, अभी उन्नीस गो जोन हो गया है, लेकिन आपकी किताब के अनुसार सोलह गो, ये टोटल कितना जोन होगा, सोलह के सोलह जोन होगा। पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो पूर्वोत्तर, यहाँ पे अगर बात करें तो पूरब, पूरब इधर है और उत्तर, तो पूर्वोत्तर, पूरब और उत्तर वाले को हो बोलेंगे हम लोग यहाँ पे गुवाहाटी। एक मिनट रुक जाइए, पूर्वोत्तर रेलवे, हाँ गुवाहाटी, हाजीपुर, हाँ गुवाहाटी ही होगा, ठीक है। पूर्वोत्तर, पूरब और उत्तर दिशा में जो हो उसे, सॉरी रुक जाइए एक मिनट, इसमें थोड़ा सा डाउट आ रहा है।
उत्तर पूर्वी होना चाहिए, पूर्वोत्तर रेलवे उत्तर पूर्वी, तो ये हो जाएगा गोरखपुर आता है, ऊपर उत्तर और इस साइड पूरब, तो ये जो पूरब और उत्तर में यहाँ पे गोरखपुर हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। और ये रहा गुवाहाटी वाला का जहाँ तक बात है तो ये हो जाएगा आपका सीमांत है, ये क्या है, ये सीमांत रेलवे है। हावड़ा और कोलकाता किस नदी के तट पर स्थित है? तो हुगली नदी पर है, आपको पता होना चाहिए। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो, सॉरी जल मार्ग है। जिस तरह से सड़क का रास्ता का नाम है ना, उसी तरह पानी वाला रास्ता भी है, यहाँ पे आपको नोट्स में मिल जाएगा, ठीक है। दो किस नदी पर स्थित है? तो दो नंबर यहाँ पे जो नदी है तो यहाँ पे है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ये आपको फट रहा है जूम करने के बाद, लेकिन आपको जब नोट्स मिलेगा तो उसमें नहीं फटेगा, ठीक है। यहाँ देखिए पारादीप किस राज्य में है? तो पारादीप उड़ीसा में है, ठीक है, याद रखिएगा। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई में पड़ता है, इसे नवा सेवा बंदरगाह कहते हैं। इसका ट्रिक आपको आज वाले वीडियो में मिल जाएगा। हुगली में किस रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो हुगली, हुबली है, हुबली कर्नाटक वाला है, तो दक्षिण पश्चिम आपका सही है, ठीक है। इधर बनाइएगा तो इस वाले इलाका को हुबली बोलते हैं और कलकत्ता में हुगली है। यहाँ देखिए पश्चिमी तट पर केरल में कौन सा जलमार्ग है? ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा जलमार्ग नंबर थ्री, ठीक है, ये आपको ट्रिक में भी बताया गया है। भारत के पहले समाचार पत्र का क्या नाम है? बंगाल गजट 1780, यही ना था जी। यहाँ देखिए बिहार में नहरों द्वारा अत्यधिक सिंचाई किस जिले में होता है? तो ये रोहतास में भाई नहर द्वारा, क्योंकि उधर पानी नहीं पहुंच पाता है बिहार वाले इलाका में। अगला क्वेश्चन है कि संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पे है? तो पटना में है। कहाँ पे स्थित है? तो पटना में। कांवर झील कहाँ है? तो कांवर झील कहाँ पे हो जाएगा? दरभंगा बेगूसराय में हो जाएगा, ठीक है, कांवर झील। तंबाकू उत्पादन क्षेत्र गंगा के दियरा वाला इलाका, दियरा बताए थे ना, पानी के किनारे वाला जगह को दियरा बोलते हैं। कुशेश्वर स्थान कहाँ पे है? तो दरभंगा में, दारूभंगा में कुशेश्वर है, ठीक है। यहाँ देखिए गंडक परियोजना का निर्माण किस स्थान पर हुआ है? तो गंडक, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आ जाओ तुम चंपारण वाला इलाका में दिया है, वाल्मीकि नगर हो जाएगा, चंपारण में पड़ता है। अगला हो जाएगा, देखिए ये आपको पूरा डीपली तब आप सोचिएगा सर इतना कैसे याद होगा, एक बार चार घंटा का वीडियो देख लीजिए, कहानी समझ लीजिए, उसके बाद आके ये टिक कीजिए, मैं गारंटी दे रहा हूँ एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हम प्लानिंग वैसे ही किए हैं कि आपको समझ में आएगा, ठीक है। कोसी परियोजना में किस स्थान पर बैराज बनाया गया है? तो हनुमान नगर पर एक बांध या बैराज बनाया गया है, बांध बैराज दोनों एक ही होता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी नदी भारत की शोक नदी है? तो ये हो जाएगा शोक कोसी है। उसके बाद से बिहार में किस प्रकार का वन है? तो पर्णपाती, माने यहाँ देखना कि बिहार में पत्ता सब झड़ जाता है, ठीक है, सब एक ही सीजन में सब पत्ता झड़ जाएगा, सब पेड़ टकला हो जाता है, ठीक है, तो पतझड़ी यहाँ पे ज़्यादा मौसम होता है। अगला हो जाएगा इनमें से कौन रबी फसल है? तो रबी जौ हो जाएगा, सर के आरजू के प्यार में तो आरजू जो आ रहा है ना तो वो हो जाएगा। बिहार की आकृति किस प्रकार की है? तो बिहार की आकृति चतुर्भुज टाइप का है। ऐसे उस समय से तो कितना बिहार बना दिए, चतुर्भुज टाइप का है कि नहीं? यहाँ देखिए, बिहार में हिमालय की कौन सी श्रेणी है? तो शिवालिक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो प्लीज़, बहुत मेहनत लगा है, कमर सर सब दुख जा रहा है, ठीक है। तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके लिए हम हमेशा मेहनत करेंगे और आपका नंबर बहुत ही अच्छा आएगा। हम भगवान से, गॉड से दुआ करेंगे, ठीक है। और हाँ, आपका मैथमेटिक्स एक ही वीडियो में मैराथन भी आएगा और देखिए उसमें जो भी क्वेश्चन होगा ना, तुम देखना बाबू, उसी से क्वेश्चन रहेगा, क्योंकि पीछे आप जा करके देख सकते हैं वीडियो। हम मात्र एक थ्योरम गेस कराए थे और एक क्वेश्चन बनाए थे और वही क्वेश्चन आ गया था सेम, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा आपको समझ में आया होगा। अब शायद नहीं है, सब क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। प्लीज़ सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड होगा डायरेक्ट जल्दी मिल जाए। लेट कीजिएगा फिर एग्जाम करीब है, ठीक है। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रजाई में पड़े रहिए।